Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ का physics, भौतिकी, Hindi Medium. और देखिए ये हमारा जो क्लास है क्लास टेंथ के physics को हम इस पहले चैप्टर से स्टार्ट कर रहे हैं और हमारा पहला चैप्टर है प्रकाश। प्रकाश हमको दो पार्ट में पढ़ना है ये वाला चैप्टर, अपवर्तन और परावर्तन, जिसमें हम पहले परावर्तन पढ़ेंगे और उसके बाद फिर हम अपवर्तन पढ़ेंगे। कंप्लीट इंट्रोडक्शन मैं आपको दूंगा कि किसके बाद क्या हमको कब क्या पढ़ना होता है। तो देखो, प्रकाश पढ़ने से पहले मैं कंप्लीट आपको सबसे पहले प्रकाश physics के किस ब्रांच पर पढ़ा जाता है, physics में क्या-क्या पढ़ा जाता है, ये सब आपसे सबसे पहले डिस्कस करता हूँ। देखिए एक चीज़ आप ध्यान में रखना कि क्लास नाइन्थ और टेंथ में आप लोग साइंस में physics भी, केमिस्ट्री भी, बायोलॉजी भी कंबाइंड पढ़ते हैं, लेकिन जैसे आप क्लास इलेवेंथ में जाते हैं तो क्लास इलेवेंथ में जब आप साइंस स्ट्रीम में चले जाते हैं या mathematics ले लेते हैं तो आपको physics एक सेपरेट सब्जेक्ट के रूप में पढ़ना होता है। तो ये बात आप ध्यान रखना, हमेशा रखना कि टेंथ क्लास का जो physics का सिलेबस है वह कंप्लीटली ट्वेल्थ क्लास को मैच करता है। That means tenth class में जो physics का सिलेबस बनाया जाता है वो पूरा का पूरा आगे चलकर आपको ट्वेल्थ क्लास में ज़रूरत पड़ता है। तो ये बेसिक क्लास है और ट्वेल्थ क्लास में आप उसको डिटेल में पढ़ते हो। तो पढ़ाने से पहले मैं ये बात आपको बताना चाहता हूं कि आप टेंथ क्लास से ही अपना बेस इतना स्ट्रांग करिए कि आपको ट्वेल्थ क्लास में प्रॉब्लम ना हो। देखिए बेसिक फाउंडेशन यदि स्ट्रांग होता है तो आगे चल के प्रॉब्लम नहीं होता। दूसरा इंपॉर्टेंट बात, जितने भी स्टूडेंट जो आगे चल के इन फ्यूचर आईआईटी या फिर नीट का प्रिपरेशन करना चाहते हैं, वो सभी स्टूडेंट को मेरा सजेशन है कि शुरुआत से ही आप कंसेप्ट को बहुत ध्यान से और सूक्ष्मता से पढ़िए, क्योंकि मेरे क्लास में आपको पूरा कॉन्सेप्ट बहुत डीपली एक्सप्लेन किया जाएगा। साथ ही न्यूमेरिकल्स भी कराएंगे अपन। न्यूमेरिकल्स हम साथ में भी कुछ क्वेश्चन कराएंगे, लेकिन न्यूमेरिकल के हम आपको सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कराएंगे, वो सिर्फ न्यूमेरिकल पर ही बेस्ड होगा। तो ये हमारी प्लानिंग है। तो चलिए हम क्लास स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले आज अपने क्लास में हम पढ़ेंगे परावर्तन। प्रकाश में सबसे पहले परावर्तन। देखिए मैं टॉपिक स्टार्ट करने से पहले जैसे आपसे डिस्कस किया, थोड़ा सा आपको मैं ये बता दूं कि प्रकाश का स्टडी जब किया जाता है तो प्रकाश का स्टडी physics के जिस ब्रांच में किया जाता है उसको हम कहते हैं ऑप्टिक्स, प्रकाशिकी। प्रकाशिकी हम इसको कहते हैं ऑप्टिक्स, इंग्लिश में हम कहते हैं इसको ऑप्टिक्स।
तो ऑप्टिक्स क्या है? physics का एक ब्रांच है जिसमें हम क्या करते हैं, प्रकाश के बारे में अध्ययन करते हैं। ये मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन इसका बता रहा हूं। तो प्रकाशिकी में हम क्या है, प्रकाश के बारे में पढ़ाई करते हैं, ये ऑप्टिक्स कहलाता है। और थोड़ा मैं आपको इसके ब्रांचेस के बारे में एक्सप्लेन कर दूं, क्योंकि चूंकि आपका टेंथ क्लास में ये पहला क्लास है लाइट पर, तो मैं चाहता हूं कि आपको कंप्लीट में ये बता दूं कि प्रकाश की स्टडी किस किस ब्रांच में कैसे कैसे किया जाता है। तो प्रकाशिकी को फिर हम दो पार्ट में पढ़ते हैं आगे चल के, इस पर आगे भी मैं डिटेल डिस्कस करने वाला हूं आपसे। तो प्रकाशिकी का दो ब्रांच होता है, ओके। प्रकाशिकी का दो ब्रांच होता है, एक ब्रांच कहलाता है, एक जो पार्ट है वो कहलाता है किरण प्रकाशिकी, किरण प्रकाशिकी, और दूसरा ब्रांच कहलाता है तरंग प्रकाशिकी। किरण प्रकाशिकी और तरंग प्रकाशिकी ये आपको जानना चाहिए, क्योंकि टेंथ क्लास में जो आप physics पढ़ रहे हो बिल्कुल बेसिक से है, तो मैं जहां तक समझता हूं कि हर स्टूडेंट को पूरा जीरो से उसका नॉलेज होना चाहिए। तो किरण प्रकाश की और तरंग प्रकाश की दो पार्ट में ऑप्टिक्स को पढ़ा जाता है। आप तरंग प्रकाश की को ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे, ये आपका इलेवेंथ क्लास में नहीं है, इसको आप पढ़ोगे क्लास ट्वेल्थ में। और जो किरण प्रकाश की है इसको आप टेंथ में भी पढ़ रहे हो और प्लस आप इसको ट्वेल्थ क्लास में भी पढ़ोगे। जैसा मैं अभी आपसे डिस्कस किया कि ये टॉपिक आपको पुनः ट्वेल्थ क्लास में पढ़ना पड़ेगा यदि आपने साइंस लिया। तो किरण प्रकाशिकी का जो पार्ट होता है, वास्तव में प्रकाश को जब हम सीधी रेखा में, प्रकाश को जब हम मानते हैं कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, किरण प्रकाश की। मतलब वास्तव में प्रकाश का सीधी रेखा में गमन करने की प्रकृति को जिस ब्रांच में पढ़ा जाता है उसको हम क्या कहते हैं, किरण प्रकाश की। और तरंग प्रकाश की जैसे नाम से स्पष्ट है, इसमें प्रकाश को हम किस रूप में पढ़ते हैं, तरंग के रूप में पढ़ते हैं, तरंग के रूप में। किरण प्रकाशिकी का अध्ययन सबसे पहले न्यूटन के द्वारा प्रॉपर किया गया, वैसे बहुत से वैज्ञानिकों ने किया, लेकिन सबसे पहले न्यूटन नामक साइंटिस्ट ने प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है, इसमें अपवर्तन, परावर्तन, वर्ण विक्षेपण की घटना होती है, ये सब हम उसके सीधी रेखा वाले पार्ट में पढ़ते हैं। और तरंग प्रकाशिकी का जो प्रतिपादन किया वो हाइगन ने किया, हाइगन नामक साइंटिस्ट ने किया। हाइगन ने बताया कि प्रकाश तरंग के रूप में गमन करता है, मतलब प्रकाश के संचरण का जो पथ है वो इस प्रकार से होता है, और यहाँ पर बताया गया कि प्रकाश इस प्रकार से सीधी रेखा में गमन करती है। तो हमको इस क्लास में, टेंथ क्लास में तरंग प्रकाश की नहीं पढ़ना है, वो कंप्लीट ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस में आपका होगा। यहाँ पर हमको पढ़ना है किरण प्रकाश की, मतलब हमको प्रकाश को सीधी रेखा में गमन करते हुए पढ़ना है, और जिसमें हम इसके तीन प्रकृति को पढ़ते हैं, जिसमें पहला प्रकृति है परावर्तन, प्रकाश के परावर्तन की घटना को हम इसकी सीधी रेखा में प्रकृति के कारण पढ़ते हैं। और दूसरा होता है अपवर्तन, दूसरा होता है अपवर्तन, और तीसरा प्रकृति इसका जो होता है जिसके हम कहते हैं वर्ण विक्षेपण। वर्ण विक्षेपण का मतलब होता है प्रकाश के सात रंगों में विभक्त होने की घटना। ये मैं आपको स्टार्टिंग से इस बात पर डिस्कस किया कि हमारे क्लास का स्टैंडर्ड हम इतने डेप्थ में रखेंगे कि आपको आगे चल के ट्वेल्थ क्लास में बिल्कुल भी परेशानी ना हो और प्लस कंपटीशन का भी फाउंडेशन आपका तैयार होता जाए। इसलिए छोटी-छोटी बातों को भी आपको ध्यान में रखना है। तो किरण प्रकाशिकी में हमको परावर्तन, अपवर्तन, वर्ण विक्षेपण यही इस क्लास में हमको पढ़ना है और ये हमको ट्वेल्थ क्लास में पढ़ना है। तो ये मैंने आपको इंट्रोडक्शन बताया, इंट्रोडक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश। प्रकाश में क्या होता है? प्रकाश physics के उस ब्रांच में पढ़ा जाता है जिसका नाम है प्रकाशिकी, ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स में हम प्रकाश के बारे में पढ़ते हैं, जिसको दो पार्ट में पढ़ते हैं, किरण प्रकाश की, तरंग प्रकाश की। किरण प्रकाश की में हम प्रकाश को सीधी रेखा में गमन करता हुआ मानते हैं और तरंग प्रकाश की में हम प्रकाश को तरंग के रूप में करते हुए करते हुए मानते हैं। आगे चल के मॉडर्न physics में हायर क्लास में आप पढ़ोगे कि इसकी द्वैती प्रकृति होती है, बाद में इसके दोनों प्रकृति को माना गया। ये हायर क्लास का कॉन्सेप्ट है। लेकिन आपको बेसिकली इन चीज़ों का नॉलेज होना चाहिए कि भाई जो चीज़ हम पढ़ रहे हैं उसका शुरुआत कैसे हुआ। ओके, चलिए अब हम अपने मेन टॉपिक पर आते हैं और ये है सबसे पहले प्रकाश का परावर्तन। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम प्रकाश का परावर्तन। यहाँ पर मैं साथ में आपको डेफिनेशन को भी कुछ कुछ बताते जा रहा हूँ। डेफिनेशन को भी हमने यहाँ पर लिख दिया है अपने स्लाइड पर, ताकि आपको साथ में आप नोट भी बना सको और चीज़ों को आप प्रॉपर समझ भी सको। तो प्रका-, <coughs> प्रकाश का परावर्तन क्या होता है? देखो, ये चीज़ आप जानते हो कि कोई भी वस्तु प्रकाश की उपस्थिति में हमको दिखाई देता है। बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात। कोई भी वस्तु आपको तभी दिखाई देता है, आपके कमरे में कहीं पर भी, आपके क्लासरूम में आपको कोई भी चीज़ दिखाई दे रहा है, वो क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि वहां पर प्रकाश उपस्थित है। आप एक मिनट के लिए इमेजिन करो कि यदि हम प्रकाश को वहां से हटा दें, यदि हम वहां से प्रकाश को हटा दें, तब हमको कोई चीज़ दिखाई नहीं देता। जैसे हम जहां पर बैठे हैं वही रात हो जाए और प्रकाश का कोई स्रोत ना हो, कोई हम लाइट ना जलाएं या रोशनी का कोई व्यवस्था ना करें, तो हमको अपने पास का ही कोई वस्तु दिखाई नहीं देता। That means ये बात क्लियर है कि किसी भी ऑब्जेक्ट का, किसी भी वस्तु का दिखाई देना प्रकाश की उपस्थिति के कारण ही संभव हो पाता है। तो अब सोचे भाई प्रकाश का रोल क्या है यहाँ पर, प्रकाश का क्या रोल है? प्रकाश किसी वस्तु को दिखाने में हमको किस तरह का सहयोग कर रहा है, किस तरह से वो क्रिया कर रहा है, ये हमको समझना है। तो वास्तव में होता क्या है कि प्रकाश की किरणें किसी वस्तु पर आपतित होती हैं।
प्रकाश की किरणें किसी भी वस्तु पर आपतित होती हैं और उस वस्तु पर आपतित होने के बाद वहां से वो टकरा के वापस लौटती हैं और टकरा के वापस लौटने के बाद जो हमारे आंख में प्रवेश करती हैं, हमारे रेटिना तक वो पहुंचती हैं, तभी हमको वह वस्तु दिखाई दे पाता है। दैट मीन्स प्रकाश के किसी वस्तु पर टकराना और टकरा के उसी माध्यम में वापस आने की जो क्रिया है, इसी को हम क्या कहते हैं? परावर्तन कहते हैं। इसी घटना को वैज्ञानिकों ने परावर्तन कहा। जैसे यहां पर हमने डेफिनेशन में लिखा है, प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग होता है। ठीक है, सबसे तो पहले हम यहाँ पर लिखा है कि प्रकाश है क्या। मैं तो आपको परावर्तन एक्सप्लेन कर रहा था, आगे हम परावर्तन का स्पेशल यहाँ पर डेफिनेशन आपको बताएंगे, प्रकाश का परावर्तन क्या है। पहले हम थोड़ा सा डिस्कस कर लें कि वास्तव में प्रकाश क्या है। तो प्रकाश क्या है, यदि आपको कोई भी पूछे प्रकाश क्या है तो बहुत कठिन प्रश्न हो जाता है। परावर्तन तो हम बाद में देखेंगे, भाई वास्तव में फिर प्रकाश क्या है ये तो कोई हमको बता दे कि प्रकाश क्या है पहले। तो प्रकाश वास्तव में क्या है? ऊर्जा का एक रूप है। प्रकाश क्या है? ऊर्जा का एक रूप है। देखो पूरा हमारा जो यूनिवर्स है, पूरा हमारा जो ब्रह्मांड है, वो विभिन्न विभिन्न प्रकार के ऊर्जाओं का युग्म है और एक ऊर्जा का दूसरे रूप में ऊर्जा में रूपांतरण होते रहता है। यही हमारा पूरा गैलेक्सी, हमारा पूरा ब्रह्मांड यही है। तो वास्तव में प्रकाश भी एक ऊर्जा का रूप है और यह विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में होता है, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं electromagnetic waves, E M W. Electromagnetic waves, E M W आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे क्या है। तो प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग है जो कि ऊर्जा का एक रूप है। वह एक ऊर्जा का रूप है। क्या? विद्युत चुंबकीय तरंग। तो यह प्रकाश का टू द पॉइंट डेफिनेशन है कि प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग होता है जो कि ऊर्जा का एक रूप है जो देखने की क्षमता प्रदान करता है। अभी मैं आपको बता रहा था कि प्रकाश की उपस्थिति में ही हम किसी चीज को देख पाते हैं, तो ये जो ऊर्जा है वह हमको देखने की क्षमता प्रदान करता है। इसी के कारण हम किन्हीं चीजों को देख पाते हैं। अब देखो प्रकाश की प्रकृति, प्रकाश की प्रकृति क्या होती है। जैसा कि मैंने ही आपको बताया कि प्रकाश की दो प्रकृति होती है, एक कणिका सिद्धांत, जो जस्ट मैंने आपको पहले स्लाइड पर एक्सप्लेन किया। तो कणिका सिद्धांत का मतलब होता है कि प्रकाश को हम कणों के रूप में मानते हैं, और दूसरा होता है तरंग सिद्धांत, प्रकाश को तरंग के रूप में मानते हैं। यही बात मैंने आपको यहां पर समझाया। ये जो किरण प्रकाशिकी है इसी को कणिका सिद्धांत भी कहा जाता है, इसी को कणिका सिद्धांत भी कहा जाता है। इसी को मैंने आगे एक्सप्लेन किया हुआ है कि प्रकाश की प्रकृति दो प्रकार की होती है, कणिका सिद्धांत और तरंग सिद्धांत। और इस क्लास में हम इसके तरंग सिद्धांत को समझेंगे। ओके, चलिए अब हम डिस्कस करें परावर्तन, प्रकाश का परावर्तन। तो भाई परावर्तन क्या है? अभी मैं आपसे डिस्कस कर रहा था कि प्रकाश का किसी वस्तु पर टकराना, प्रकाश का किसी वस्तु पर टकराना, देखो प्रकाश के किसी वस्तु के सतह पर टकराने और पुनः उसी माध्यम में लौट जाने की घटना। प्रकाश का किसी वस्तु पर टकराने और पुनः उसी माध्यम में लौट जाने की घटना को हम क्या कहते हैं? प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। एक्चुअल में इसमें होता क्या है, देखो इस तरह से मैं एक सिंबॉलिक फिगर से आपको बता देता हूं कि किस तरह से प्रकाश में ये घटना होती है। देखो मान लो हमारे पास, मान लो हमारे पास इस तरह से एक पार्ट है। मैं कुछ डायग्राम से आपको एक्सप्लेन करता हूं कि चीज़ों को हम देखते कैसे हैं, तो आपको ये बात क्लियर होगा। ये मान लो हमारे पास कोई एक पार्ट है या कोई भी वस्तु है रखा हुआ है, इसमें हमने यहाँ पर सपोज एक प्लांट लगा के रखा है, ठीक है। ये सपोज ये कोई ये प्लांट है, ये हमने इसमें लगा के रखा हुआ है। इस तरह से मान लो कोई प्लांट लगा के रखा है गमले में। अब उस वो हम उसको देख पा रहे हैं, आपको मालूम हम हमको वो दिखाई दे रहा है। वो दिखाई क्यों दे रहा है, वास्तव में उसके दिखाई देने का कारण क्या है? इसके दिखाई देने का कारण यह है कि इसमें प्रकाश की किरणें आपतित हो रही हैं, इसमें प्रकाश की किरणें आपतित हो रही हैं, ये बहुत सारी प्रकाश की किरणें इसमें आपतित हो रही हैं और ये प्रकाश की किरणें जो आपतित हो रही हैं वो परावर्तन के पश्चात, उस वस्तु से परावर्तन के पश्चात ये आके एक निश्चित बिंदु पर मिल रही हैं। और सपोज यहाँ पर हमारा आंख है, ये सपोज आई है, ऐसे हम किसी वस्तु को देख पाते हैं। तो वास्तव में यहाँ पर हो क्या रहा है, ये प्रकाश की किरणें आपतित हो रही हैं। प्रकाश की किरणें किसी वस्तु पर आपतित होने के बाद उस बिंदु से क्या होती हैं, वो परावर्तित हो जाती हैं। और परावर्तन होने के बाद जब वो कहीं मिलती हैं, किसी बिंदु पर मिलती हैं जहां पर हमारा आंख है, तो यहाँ पर क्या होता है, जिस जिस बिंदु से प्रकाश का परावर्तन होता है वहां से ऊर्जा संप्रेषण के कारण हमको वो दिखने लगता है। इस प्रकार से किसी वस्तु का दिखना संभव हो पाता है। तो हम क्या कह सकते हैं कि प्रकाश के किसी वस्तु के सतह पर टकराने, कभी भी आपको परावर्तन का परिभाषा पूछे परावर्तन किसे कहते हैं, तो टू दी पॉइंट बिल्कुल ऐसे लिखोगे कि प्रकाश के किसी वस्तु के सतह पर टकराने और पुनः पुनः उसी माध्यम में वापस लौट जाने की घटना को हम क्या कहते हैं, प्रकाश का परावर्तन कहते हैं, जो कि इस प्रकार से संभव हो पाता है। क्लियर? यह है प्रकाश का परावर्तन। चलिए अब हम देखें नेक्स्ट परावर्तन के नियम, कि भाई जब प्रकाश का परावर्तन होता है तो प्रकाश के परावर्तन के कुछ रूल्स होते हैं कि किस प्रकार से प्रकाश का परावर्तन होता है। तो प्रकाश के परावर्तन को हम इस तरह से समझ सकते हैं। देखो मैं पहले आपको प्रकाश के परावर्तन के नियम समझाने से पहले आपको परावर्तन के दो प्रकार समझा देता हूं। एक्चुअल में मुझे प्रकाश के परावर्तन के प्रकार को पहले एक्सप्लेन करना है, फिर मैं उसके बाद उसके नियम को आपको समझाऊंगा। ठीक है, तो हम यहाँ पर देखें कि प्रकाश का जो परावर्तन है वो कितने प्रकार का होता है। तो प्रकाश का परावर्तन दो प्रकार का होता है, एक कहलाता है नियमित परावर्तन और दूसरा कहलाता है अनियमित परावर्तन। ये इसके दो प्रकार हैं, नियमित और अनियमित। नियमित को हम कहते हैं रेगुलर रिफ्लेक्शन। Hindi Medium के सभी स्टूडेंट्स को मेरा एक सजेशन है कि आप लोग इंग्लिश टर्मिनोलॉजी का भी उपयोग करिए। देखो, मैंने अपने पूरे हेडिंग को डबल लैंग्वेज में लिखा है, दो दो भाषा में लिखा है। तो इलेवन ट्वेल्थ के भी क्लास में मैं सभी स्टूडेंट को यही बात बोलता हूँ कि आप Hindi Medium के स्टूडेंट हो, उससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं, आप Hindi Medium से आईआईटी जेईई नीट कुछ भी निकाल सकते हैं। लेकिन जो साइंटिफिक टर्म है, मतलब जो वैज्ञानिक शब्दावली है, उन वैज्ञानिक शब्दावलियों को आप इंग्लिश में भी याद करो, लर्न करो, तभी फ्यूचर में आपको, क्योंकि आफ्टर ट्वेल्थ क्लास जब आप हायर एजुकेशन के लिए जाएंगे तो निश्चित रूप से आपको मालूम है कि मेडिकल, इंजीनियरिंग या किसी भी फील्ड की अच्छे यूनिवर्सिटी में आपकी जो पढ़ाई होगी वो बेसिकली साइंस की पढ़ाई इंग्लिश पर बेस्ड होता है, वो पढ़ना ही पड़ता है। तो क्यों ना हम फ्रॉम वेरी बिगनिंग बहुत पहले से उसके बारे में सोचना और उस पर प्रयास करना शुरू कर दें। इसीलिए मैं अपने Hindi Medium के भी, इंग्लिश मीडियम का जो मेरा क्लास होता है वो कम्प्लीटली इंग्लिश पर ही होता है, लेकिन Hindi Medium के क्लास में कम से कम टर्मिनोलॉजी को मैं बाइलिंगुअल पढ़ाता हूँ। वो मेरे Hindi Medium के स्टूडेंट को सपोर्ट करने के लिए है, ताकि आगे उनको प्रॉब्लम ना हो। तो इसे आप घबराना मत, मैंने मेहनत करके सब तैयार किया है, वो आपके लिए है। चलिए, तो हम सबसे पहले देखें कि नियमित और अनियमित परावर्तन क्या होता है। एक्चुअल में मान लो अपने पास कोई सरफेस है, मान लो कोई सतह है, ये मैंने एक सतह लिया, ये एक समतल सतह है, और इस समतल सतह में मैंने क्या किया, बहुत से प्रकाश की किरणों को मैंने यहाँ पर आपतित किया। ये मैं प्रकाश की किरणें इस पर आपतित कर रहा हूँ, आपतित कर रहा हूँ। ये आप देख रहे हो कुछ प्रकाश की किरणें इस सतह पर आपतित हो रही हैं। आपतित होने के बाद ये प्रकाश की किरणें जहां जहां से टकरा रही हैं वहां से फिर क्या हो जा रही हैं, परावर्तित हो रही हैं। तो इस चित्र में आप देख पा रहे हो कि प्रकाश की किरणें एक निश्चित दिशा से आ रही हैं और ये किसी सतह पर टकराने के पश्चात वो परावर्तित हो जा रही हैं, और परावर्तन के बाद देख रहे हो कि सभी की परावर्तन की दिशा क्या है, निश्चित है। मतलब परावर्तन के पश्चात प्रकाश की किरणें समानांतर है एक दूसरे के, समानांतर आपतित हुए थे और समानांतर परावर्तित हो रहे हैं। तो इस प्रकार के हम परावर्तन को नियमित परावर्तन कहते हैं, रेगुलर रिफ्लेक्शन कहते हैं। मतलब प्रकाश की किरणों का परावर्तन के पश्चात दिशा निश्चित हो सभी का, तब उस परावर्तन को हम रेगुलर रिफ्लेक्शन या नियमित परावर्तन कहते हैं। लेकिन अनियमित परावर्तन का क्या मतलब होता है, देखो अनियमित परावर्तन एक्चुअल में रफ सरफेस से होता है। रफ सरफेस मतलब खुरदुरा सतह से। मान लो इस प्रकार का मेरे पास कोई सरफेस है, उबड़ खाबड़, मतलब रफ सरफेस।
तो इस सरफेस पे यदि हम प्रकाश की किरणों को आपतित करें तो क्या होगा, आप चित्र से समझ सकते हैं। देखो ये मैं कुछ प्रकाश की किरणें समानांतर आपतित कर रहा हूं। देखो ये प्रकाश की किरणें अभी समानांतर आपतित हो रही हैं, लेकिन आपतित होने के बाद जब ये प्रकाश की किरणें परावर्तित होती हैं तो इधर परावर्तित हो गया, इधर परावर्तित हो गया, ये मान लो इधर परावर्तित हो गया। तो आप इस चित्र में देख पा रहे हो कि प्रकाश की किरणें समानांतर तो आपतित होती हैं, लेकिन समानांतर आपतित होने के बाद जिस जिस बिंदु से टकराती हैं उन उन बिंदुओं से परावर्तन के पश्चात इनकी दिशा क्या होती है, भिन्न भिन्न हो जाती है। तब इसे हम क्या कहते हैं, अनियमित। मतलब नाम से स्पष्ट है, स्पष्ट है, नियमित मतलब निश्चित दिशा में, नियमित मतलब निश्चित दिशा में, और अनियमित मतलब इनकी दिशा निश्चित नहीं है, जिधर पा रहे हैं उधर चले जा रहे हैं। इस प्रकार से, इस प्रकार के हम परावर्तन को क्या कहते हैं, अनियमित परावर्तन कहते हैं। सामान्यतः ये जो परावर्तन है नियमित, वो समतल सतह से होता है। समतल सतह से मतलब प्लेन सरफेस, ये प्लेन सरफेस से होता है। और ये जो होता है वो खुरदुरे सतह से होता है, ये होता है खुरदुरे सतह से। खुरदुरे सतह मतलब रफ सरफेस, खुरदुरे सतह से होता है मतलब रफ सरफेस से होता है। तो ये है परावर्तन नियमित और ये अनियमित। इसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं परावर्तन के नियम, क्योंकि यहां से आपको वास्तव में परावर्तन के नियम को हम नियमित परावर्तन पर ही यहाँ पर प्रॉपर एक्सप्लेन कर पाएंगे। हालांकि यहाँ पर सब जगह परावर्तन का नियम हर जगह लागू होता है, ऐसा नहीं कि परावर्तन का नियम केवल एक जगह लागू हो, परावर्तन का नियम हर जगह लागू होता है। लेकिन पहले आपको ये समझना है। अब हम यहाँ पर देखते हैं, देखो परावर्तन के नियम। तो परावर्तन के नियम में देखो दोनों नियम मैंने लिख दिया है यहाँ पर, लेकिन पहले मैं आपको समझा दूं कि परावर्तन होता कैसे है, उसके बाद फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि ये नियम क्या है। यहाँ पर मैं एक चित्र बना रहा हूं, ध्यान से चित्र को समझना। ये मान लो एक सतह है, अभी हमने दर्पण पढ़ाई स्टार्ट नहीं किया तो केवल मैं प्लेन सतह पर बात कर रहा हूं। तो मान लो यहाँ पर यह एक सतह है और इस सतह पर हम क्या करते हैं, एक प्रकाश की किरण आपतित करते हैं। ये हमने एक प्रकाश की किरण आपतित किया। अब जिस बिंदु पर हम प्रकाश की किरण आपतित करेंगे उस बिंदु पर हमको एक अभिलंब खींचना होता है। ये हमने यहाँ पर एक अभिलंब खींचा। ये जो ब्लू कलर से आप डॉटेड लाइन देख रहे हो ये क्या है, अभिलंब है। तो ये आपतित किरण है और उसके बाद यहाँ से परावर्तन के पश्चात ये किरण क्या होगी, यहाँ से परावर्तित हो जाएगी। ये परावर्तित किरण है। तो चित्र में आप देखो यह आपतित किरण है ये, और ये क्या है, परावर्तित किरण है, और ये क्या है, लंब है। यहाँ पर ये लंब है। यहाँ पर मैं प्रॉपर लिख देता हूँ कि कौन सी किरण को हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं आपतित किरण, इसको कहते हैं हम आपतित किरण और इंग्लिश में बोलते हैं इंसिडेंट रे। इंसिडेंट रे ये आपतित किरण कहलाता है, ये लंब है और ये कहलाता है परावर्तित किरण। परावर्तित किरण इंग्लिश में बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। ये कहलाता है परावर्तित किरण, रिफ्लेक्टेड रे। ये तो यहां पर आपतित किरण और लंब के बीच में जो कोण बनता है, ये वाला कोण, इसको आई से प्रदर्शित करते हैं और इसको बोलते हैं आपतन कोण। आपतित किरण तथा अभिलंब के बीच के बने कोण को हम क्या कहते हैं? आपतन कोण। और परावर्तित किरण तथा लंब के बीच बने कोण को हम कहते हैं परावर्तन कोण, जिसको आर से प्रदर्शित करते हैं। तो इस प्रकार से परावर्तन होता है। अब यहाँ पर जो दो नियम बनाए गए, परावर्तन के जो दो नियम बनाए गए, वो दो नियम क्या है, यहाँ पर हमने लिखा हुआ है। देखो, पहला नियम है आपतित किरण माने ये वाला किरण, परावर्तित किरण माने ये वाली किरण, तथा अभिलंब, ये लंब, लंब माने यहाँ पर अभिलंब, तीनों एक ही सतह पर होते हैं। यह है इसका पहला नियम। तो पहला नियम क्या हुआ? आपतित किरण, अभिलंब तथा परावर्तित किरण। आपतित किरण, अभिलंब तथा परावर्तित किरण तीनों एक ही तल पर होते हैं। यह कहलाता है परावर्तन का पहला नियम। इसके बाद देखो दूसरा नियम क्या है, आपतन कोण आर तथा परावर्तन, आपतन कोण आई है, सॉरी यहां पर मिसप्रिंट हो गया है, ये आपतन कोण आई है, आपतन कोण को हम आई से प्रदर्शित करते हैं तो ये आई है। आपतन कोण आई तथा परावर्तन कोण आर सदैव एक दूसरे के बराबर होते हैं। यहां पर लिखा है देखो हमने, angle I equal to angle R, तो ये दोनों आपस में हमेशा बराबर होते हैं। ये क्या कहलाता है? परावर्तन का नियम। ठीक है, देखिए मैं आपको स्टार्टिंग से इस बात को डिस्कस मैंने किया कि अभी हम टेंथ क्लास को स्पेशली फोकस करके आपको पढ़ा रहे हैं, क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ क्लास का तो हमारे चैनल में बहुत वीडियो आपको पता है। अब मैं चाहता हूं कि मेरे स्टूडेंट नाइन टेंथ क्लास से ही, अभी नाइन्थ क्लास का भी आपको मिलेगा, नाइन टेंथ क्लास से ही बहुत स्ट्रांग कॉन्सेप्ट के साथ में आगे बढ़ें, ताकि मैं इलेवन ट्वेल्थ क्लास में उनके साथ इतना मेहनत कर सकूं कि वो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आई I T JEE का, नीट का एग्जाम निकाल सकें। इसलिए हम टेंथ क्लास को बहुत, नाइन्थ और टेंथ क्लास दोनों को हम बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ में और गहराई से पढ़ा रहे हैं। बस आपको मेहनत कर रहे हैं मेरे साथ, उसके बाद आपका टेंथ में तो रिजल्ट आएगा ही आएगा, इन फ्यूचर आपको इलेवन ट्वेल्थ क्लास में भी बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा। ये हो गया परावर्तन के नियम। यहाँ पर कुछ स्पेशल केस मैं आपको बता रहा हूँ, उस स्पेशल को, केस को बहुत ध्यान से समझना। मान लो किसी सतह पर हम प्रकाश की किरणों को लंबवत आपतित कर देते हैं। जैसे मान लो ये कोई सतह है और इस सतह पर मैंने किसी प्रकाश की किरण को लंबवत आपतित कर दिया। ये प्रकाश की किरण को हमने लंबवत आपतित किया इस तरह से। ये आपतित किरण है जिसको सतह पर लंबवत आपतित किया है, आप समझ सकते हो। तो ये अभिलंबवत आपतित होगा तो यही लंब है, यही लंब है और प्रकाश की किरण को हमने लंबवत आपतित कर दिया और आपतित किरण तथा अभिलंब के बीच के कोण को हम आपतन कोण कहते हैं। तो निश्चित रूप से यहाँ पर आई का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री हो जाएगा। और जब आई जीरो होगा तो आर भी जीरो होगा, क्योंकि दोनों आपस में बराबर होते हैं, तो आर का मान भी क्या होगा, जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से ये प्रकाश की किरणें ठीक उसी दिशा में वापस लौट जाएंगी जिधर से आई थी। आपने देखा होगा कभी इस तरह से करके देखा होगा कि मान लो हमारे हाथ में टार्च है और दीवार में कोई दर्पण लगा हुआ है, मिरर लगा हुआ है, तो हम प्रकाश की किरण को टार्च से सीधे लंब दर्पण पर आपतित करते हैं, तो दर्पण से होकर निकलने वाली प्रकाश की परावर्तित किरण हमको दिखाई नहीं देता। क्यों दिखाई देता? क्योंकि जिस रास्ते से प्रकाश की किरणों का आपतन हुआ था एग्जैक्ट उसी रास्ते से उसका परावर्तन हो जाता है। या नहीं किया होगा तो करके आप देख लेना। लेकिन आप तिरछा यदि टार्च को जलाओगे तो आपतित किरण भी दिखाई देगा और परावर्तित किरण भी आपको दिखाई देगा, क्योंकि वहां पर आई और आर दोनों बन रहे हैं। लेकिन यदि आप लंबवत आपतित करेंगे तो सीधा उसी दिशा पर वापस हो जाएगा, जैसे कि मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। तो ये दोनों बात ध्यान में रखना कि जब प्रकाश की किरणों को किसी सतह पर लंबवत आपतित किया जाता है तो प्रकाश की किरणें सीधे उसी मार्ग में वापस लौट जाती हैं जिस मार्ग से उनको आपतित किया गया था। क्यों? क्योंकि आपतन कोण का मान शून्य होता है, इसलिए परावर्तन कोण का मान भी शून्य हो जाता है। ओके, क्लियर यहाँ तक? तो यह है हमारा परावर्तन का नियम, और ये नियम आपको अच्छे से समझना है क्योंकि इसी पर पूरा हमारा फोकस्ड है। और ये हमने आपको पढ़ा दिया रेगुलर और इरेगुलर रिफ्लेक्शन। अब देखो यहाँ पर हम देखते हैं प्रतिबिंब। प्रतिबिंब क्या होता है? देखो आपको मालूम है कि हम किसी भी वस्तु को इसलिए देख पा रहे हैं क्योंकि उस वस्तु का प्रतिबिंब हमारी आंख पर, रेटिना पर या कहीं ना कहीं बन रहा है। तो हम वस्तु के प्रतिबिंब को इस प्रकार से देख पाते हैं। तो वास्तव में प्रतिबिंब होता क्या है? मैंने देखा है कि छोटे छोटे टर्मिनोलॉजी पर स्टूडेंट्स के कमांड नहीं होते, मतलब वो प्रतिबिंब प्रतिबिंब तो बहुत बार सुने रहेगा, पढ़े रहेगा, लेकिन कभी उसको कोई पूछ दे कि भाई ये प्रतिबिंब क्या होता है बता दो, तो प्रतिबिंब फिर वो प्रॉपर एक्सप्लेन नहीं कर पाता, प्रतिबिंब इसे कहते हैं। इसलिए मैं यहाँ पर उसको प्रॉपर एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मैंने डेफिनेशन भी लिखा हुआ है, आप यहाँ से नोट्स भी साथ में बनाते चल सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेके आप नोट्स भी बना सकते हैं, वीडियो को पॉज करके भी आप नोट्स बना सकते हैं। देखिए तो प्रतिबिंब क्या होता है? परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात। देखो प्रतिबिंब हमेशा दो घटना के बाद हमको दिखाई देता है, या तो परावर्तन की घटना होना चाहिए या तो अपवर्तन की घटना होना चाहिए। तो अपवर्तन की घटना को हम इसके बाद पढ़ेंगे, परावर्तन कंप्लीट करने के बाद। तो जब अपवर्तन या परावर्तन की घटना होती है तो अपवर्तन और परावर्तन के पश्चात जब दो या दो से अधिक प्रकाश किरणें अपवर्तन या परावर्तन के पश्चात जब दो या दो से अधिक प्रकाश की किरणें किसी बिंदु पर एक दूसरे को काटती हैं या काटती हुई प्रतीत होती हैं। अपवर्तन या परावर्तन के पश्चात जब दो या दो से अधिक प्रकाश की किरणें एक दूसरे को किसी बिंदु पर काटती हैं या काटती हुई प्रतीत होती हैं तो वह बिंदु वस्तु का प्रतिबिंब कहलाता है। तो वह जो बिंदु होता है वह वस्तु का प्रतिबिंब कहलाता है। उसको हम क्या कहते हैं? उसका इमेज कहते हैं, प्रतिबिंब कहते हैं। क्लियर? क्या डेफिनेशन हुआ? अपवर्तन या परावर्तन के पश्चात। आगे चल के मैं चित्रों की सहायता से इसको समझाऊंगा तो बेहतर समझ में आएगा, लेकिन सबसे पहले आप उसका डेफिनेशन समझ लो। परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात, परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात जब दो या दो से अधिक प्रकाश की किरणें एक दूसरे को किसी बिंदु पर काटती हैं या काटती हुई प्रतीत होती हैं, तब वह बिंदु क्या होता है? वस्तु का प्रतिबिंब कहलाता है। अब प्रतिबिंब के प्रकार, तो वास्तव में प्रतिबिंब के दो प्रकार होते हैं। एक प्रकार कहलाता है वास्तविक प्रतिबिंब। पहला जो प्रकार है वो कहलाता है वास्तविक प्रतिबिंब, ये इंग्लिश में बोलते हैं रियल इमेज, और दूसरा कहलाता है आभासी प्रतिबिंब, जिसको हम कहते हैं वर्चुअल इमेज। तो वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी दो तरह का प्रतिबिंब बनता है। अब इसको पहचानते कैसे हैं? वास्तविक प्रतिबिंब जब कब बनता है? जब प्रकाश की किरणें वास्तव में काटती हैं। प्रकाश की किरणों का हमने परिभाषा में क्या लिखा है? काटती हैं या काटती हुई प्रतीत होती हैं। तो वास्तविक प्रतिबिंब कब बनता है? जब प्रकाश की किरणें क्या होती हैं? वास्तव में काटती हैं। जब एक दूसरे को वास्तव में काटती हैं तो वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, और जब काटती हुई प्रतीत होती है, आभासी प्रतिबिंब में काटती हुई प्रतीत होती है। कैसे प्रतीत होती है ये हम आगे देखेंगे। तब क्या बनता है? आभासी प्रतिबिंब बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब को पहचानने का तरीका क्या है कि वास्तविक प्रतिबिंब जो होता है हमेशा उल्टा होता है। वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा होता है। जब भी प्रतिबिंब वास्तविक होगा तो उल्टा होगा। जैसे मान लो मेरा कहीं पर वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा हो तो मेरा सिर नीचे और पैर ऊपर दिखाई देगा, तभी आप समझ लेना कि वो प्रतिबिंब क्या है, वास्तविक है। और आभासी प्रतिबिंब का विशेषता क्या होता है कि आभासी प्रतिबिंब हमेशा सीधा होता है। आभासी प्रतिबिंब सीधा होता है। बहुत बार स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज होते रहते हैं कि कंफ्यूजन का कारण भी है, उनको क्या लगता है कि जो वास्तविक है उसको सीधा रहना चाहिए। भाई जो वास्तविक है, हम जानते हैं कि जो वास्तविक चीज होता है वो रियल होता है, सही सही होता है, तो वास्तविक को सीधा होना चाहिए, ऐसा कंफ्यूजन। लेकिन ऐसा नहीं है, वास्तविक प्रतिबिंब उल्टा होता है, आभासी प्रतिबिंब सीधा होता है। आप इसको कुछ इस तरीके से याद रख सकते हैं, कभी आपको कंफ्यूजन हो तो। आभासी के लास्ट में सी आता है। जब हम आभासी शब्द लिखते हैं तो अंतिम में सी आता है, और यही सी से आप लिख लेना सीधा।
यही सी से सीधा। तो ये आपके कंफ्यूज होने के कंडीशन को रिमूव कर सकता है। आभासी सी से सीधा, आभासी और सी से सीधा। अब बच गया वास्तविक तो उल्टा। तो ये इसको पहचानने का तरीका है कि कैसे हम इसको पहचानते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है, पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है, पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। कहने का मतलब क्या हुआ कि हम वास्तविक प्रतिबिंब को स्क्रीन पर देख सकते हैं, पर्दे पर देख सकते हैं। जैसे थिएटर में जब हम मूवी देखते हैं तो थिएटर में मूवी देखते समय हम उसको स्क्रीन पर देखते हैं, पर्दे पर, तो वो वास्तव में क्या होता है, वास्तविक प्रतिबिंब होता है। लेकिन फिर आपके दिमाग में क्रॉस क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर वो तो उल्टा नहीं होता, वो तो सब हमको सीधा सीधा दिखाई देता है। तो उसका कारण यह है कि प्रोजेक्टर पर एक इन्वर्टर लेंस लगा रहता है, वो इन्वर्ट कर देता है, उसको उल्टा कर देता है, मतलब उल्टा बने रहता है उसको सीधा कर देता है, ताकि देखने वाले को वो अजीब उटपटांग ना लगे, समझ में आए। लेकिन वास्तव में वह वास्तविक प्रतिबिंब है, उस प्रतिबिंब को लेंस की सहायता से उल्टे को सीधा कर दिया जाता है। तो पर्दे पर उसको प्राप्त किया जा सकता है, किसको, वास्तविक प्रतिबिंब को, और आभासी प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। ये दोनों बात ध्यान में रखना कि वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है और आभासी प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। ओके, तो ये है प्रतिबिंब और प्रतिबिंब के प्रकार। ये आप कभी नहीं भूलना, क्योंकि प्रतिबिंब और प्रतिबिंब के प्रकार भूले तो फिर प्रकाश में पढ़ोगे क्या, क्योंकि प्रकाश में हमेशा हमको प्रतिबिंब प्रतिबिंब ही पढ़ना पड़ेगा। आगे हमारी जो भी पढ़ाई है सिर्फ प्रतिबिंब के निर्माण पर बेस्ड होगा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक, अब हम पढ़ते हैं दर्पण। अब हम पढ़ते हैं दर्पण। अब हम एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर आते हैं, मिरर या दर्पण होता क्या है। दर्पण नाम बहुत सुना है, नाम क्या सुना है, रोज यूज कर रहे हैं। दर्पण आप रोज यूज कर रहे हैं और आपको सबको पता है कि दर्पण क्या होता है। दर्पण के यहाँ पर प्रकार भी हम एक्सप्लेन करेंगे। यहाँ पर देखो, तो सबसे पहले तो हम देखें कि दर्पण क्या है। अब आप बोलोगे कि सर जो प्रकाश की किरणों को परावर्तित कर देता है वो दर्पण होता है।
निश्चित रूप से हर बच्चा जब भी मैं पूछता हूं तो एक ही जवाब देता है कि सर जो प्रकाश की किरणों को परावर्तित करता है वो दर्पण कहलाता है। परिभाषा सही है, गलत नहीं है, लेकिन फिर इसका मतलब यह हुआ कि सभी चीज दर्पण है, फिर हम भी तो प्रकाश की किरणों को परावर्तित कर रहे हैं। मैं आपको शुरुआत में समझाया कि कोई भी वस्तु आपको इसलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि वह प्रकाश की किरणों का परावर्तन कर रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि हर वस्तु दर्पण है? नहीं, हर वस्तु दर्पण नहीं है। तो फिर दर्पण में क्या खास बात है? तो दर्पण भी प्रकाश का परावर्तन ही करता है, लेकिन एक सामान्य वस्तु और दर्पण में यह डिफरेंस है कि सामान्य वस्तु क्या करता है, संपूर्ण प्रकाश की किरणों का परावर्तन नहीं करता, किंतु दर्पण लगभग 100%, लगभग इसलिए क्योंकि 100% परावर्तन तो कोई इस ब्रह्मांड में कर ही नहीं सकता। कोई भी घटना वैसे एग्जैक्ट 100% कभी नहीं होता, कुछ न कुछ उसमें कमी रहता है। लेकिन हम परिभाषा में ऐसा बोल देते हैं कि जो प्रकाश की किरणों को 100% परावर्तन कर देता है वह क्या कहलाता है, दर्पण कहलाता है, है ना। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा लिख देता हूं वहां पर, जो, जो प्रकाश, जो प्रकाश को, जो प्रकाश को पूरा तो नहीं लिखूंगा, लगभग ही लिखूंगा, क्योंकि जो सही है वही सही है। जो प्रकाश को लगभग 100% परावर्तित कर देता है, परावर्तित कर दे, वो क्या कहलाता है, दर्पण कहलाता है। मतलब एक शाइनिंग सरफेस होता है, यह एक चमकीला सतह होता है। इसको इसे विशेष प्रकार की पद्धति से मरकरी वगैरह का जो एल ए बना के, सॉल्यूशन बना के उसके पीछे पेस्टिंग की जाती है, उसके पीछे में पॉलिश किया जाता है और चमकीला सतह बनाया जाता है। फिर चमकीला सतह बनाने के बाद फिर वो दर्पण बनता है। तो दर्पण लगभग 100% प्रकाश की किरणों को परावर्तित कर देता है, उसे हम दर्पण कहते हैं। अब हम देखें दर्पण के प्रकार। तो दर्पण दो प्रकार का होता है। एक होता है समतल दर्पण, मतलब जिसका सतह क्या हो, समतल हो। समतल दर्पण तो आप एनी टाइम यूज कर रहे हो भाई। समतल दर्पण के बारे में आपको हम क्या बताएं, ये एक दर्पण है, समतल दर्पण। अब यहाँ पर दर्पण को शो करने के लिए ध्यान रखना, हमेशा हम इसमें इस तरह की ऐसे लाइनिंग शो करेंगे, ऐसा। इससे आप समझ जाना कि दर्पण है। जिधर लाइनिंग शो किया गया है वो पॉलिश एरिया है, जिधर ऐसे लाइन खींचा गया है नीचे में वो उसका पॉलिश किया हुआ एरिया है, और ऊपर जो है वो उसका चमकीला सतह है, मतलब वो परावर्तक सतह है। ठीक है, ये परावर्तक सतह है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ध्यान रखना, ये ऊपर का सतह परावर्तक सतह है और नीचे वाला जो सतह है वो पॉलिश, पॉलिश किया हुआ सतह है। ये समतल दर्पण है। अब हम देखें गोली दर्पण। वैसे अभी हम केवल आपको नाम बता रहे हैं, आगे चल के हमको समतल दर्पण को डिटेल में, फिर गोली दर्पण को डिटेल में हमको पढ़ना है। अभी तो मैं केवल इसका इंट्रोडक्शन आपको दे रहा हूँ, बाकी सेपरेट सेपरेट अलग से पढ़ेंगे। तो गोली दर्पण दो प्रकार का होता है, एक होता है अवतल दर्पण, दूसरा होता है उत्तल दर्पण। तो गोली दर्पण बनाने के लिए एक्चुअल में हम करते क्या हैं, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि गोली दर्पण बनाया कैसे जाता है। ये मान लो अपने पास एक स्फीयर है, यह एक गोला है। अब हमने क्या किया, इस गोले को दो भाग, दो इस तरह से काटा, ये काटा और ये काटा, दोनों किनारे से गोले को काट लिया। दोनों किनारे से गोले को काटने के बाद ये वाले टुकड़े को निकाला मैं, और उस टुकड़े को निकाल के इस तरह से हमने क्या किया, मान लो अभी मैं केवल इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, बाद में फिर उसको तो हमको आपको एक्सप्लेन करना ही है। और देखो खोखले गोले को काट के, खोखले गोले को काटने के बाद जो हमने एक सतह निकाला, सपोज ये वाला सतह ये है और एक सतह हमने ये निकाला। अब दो टुकड़े कांच का जो दो टुकड़ा था वो दो, दो टुकड़ा हमने निकाला, और दोनों टुकड़े को निकालने के बाद इसको पॉलिश कैसे किया ये देखो। अब हम क्या किए, ये वाला जो पहला सतह है ये जो देख रहे हो, इससे जो टुकड़ा निकाला इसके सपोज हमने इस सरफेस पर पॉलिश कर दिया, ये ये पॉलिश कर दिया उठे हुए सतह पर, ये पॉलिश कर दिया, और इसके अंदर दबे हुए सतह पर पॉलिश कर दिया ऐसा। तो ये जो दर्पण बना, पहले नंबर में जो दर्पण बना है, यह दर्पण क्या कहलाएगा, अवतल कहलाएगा। यह अवतल दर्पण है, मतलब चमकीला सतह यदि अंदर की ओर दबा हुआ हो, जो चमकीला सतह है मतलब जो परावर्तक सतह है वो अंदर की ओर दबा हुआ हो, तब हम उसे क्या कहेंगे, अवतल दर्पण कहेंगे। और चमकीला सतह ऊपर की ओर उठा हो तब हम उसे क्या कहते हैं, उत्तल दर्पण कहते हैं। तो ये तो केवल मैं एक इंट्रोडक्शन बताया अभी आपको, बाकी अभी हमको इसको अलग से बहुत डिटेल में पढ़ना है। यही तो पढ़ना है पूरे चैप्टर में, पूरे चैप्टर में यही चीज़ हमको पढ़ना है। तो ये है गोली दर्पण में अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। ये वाला दर्पण अवतल कहलाता है, वो उत्तल कहलाता है। अवतल दर्पण को इंग्लिश में हम कॉन्केव मिरर कहते हैं और उत्तल दर्पण को हम कॉन्वेक्स मिरर कहते हैं। इंग्लिश नाम भी आप समझते हुए लर्न करते हुए चलो। ओके, तो ये है दर्पण और उसके प्रकार। अब हम वन बाय वन पढ़ें। सबसे पहले हम पढ़ें समतल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना। देखो अब महत्वपूर्ण बात है कि समतल दर्पण प्रतिबिंब कैसे बनाता है, इसको हमको समझना है कि भाई मान लो अपने पास कोई समतल दर्पण है तो समतल दर्पण प्रतिबिंब कैसे बना रहा है और उसके प्रतिबिंब बनाने की क्या क्या विशेषता होती है, समतल दर्पण से प्रतिबिंब का क्या क्या महत्व होता है, इसको हमको ध्यान से समझना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके बोर्ड एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले एक समतल दर्पण बनाऊँ। ये मैंने एक स्टैंड बना लिया, सपोज ये एक स्टैंड है और इस स्टैंड में ये हमने एक समतल दर्पण लगा के रखा है। ये समतल दर्पण है सपोज, जिसको हमने ऊर्ध्वाधर खड़ा किया हुआ है, या जैसे आप अपने घर के दीवार में, ठीक है, लगा के रखते हैं या ड्रेसिंग टेबल पर आप लगा के रखते हैं, ऐसा क्या है, ये एक दर्पण है। तो समतल दर्पण को हमने यहाँ पर ऊर्ध्वाधर इस प्रकार से खड़ा किया हुआ है। अब इसके सामने एक वस्तु है। ये इमेज फॉर्मेशन ध्यान से समझना। मैं समझता हूं कि प्रकाश के चैप्टर को वही स्टूडेंट ढंग से समझता है जिसको चित्र बनाना आता है। ये सामने मैंने एक वस्तु बनाया, ये ब्लू कलर से आप जो देख रहे हो यह एक वस्तु है जो दर्पण के सामने रखा हुआ है। अब इसका मेरे को प्रतिबिंब बनाना है, तो मैं प्रतिबिंब यहाँ पर पहले से ही बना देता हूँ। हालांकि हमको पहले से प्रतिबिंब नहीं बनाना है, लेकिन समझाने के लिए मैं पहले से बना दिया हूँ। ये प्रतिबिंब अभी बना नहीं है, लेकिन मैंने बना दिया, अभी आप उसको भूल जाओ। ये है इस तरह से। अब इससे प्रतिबिंब वो बना कैसे है, इसको आप ध्यान से समझना। हम क्या किए, वास्तव में प्रतिबिंब बनाने के लिए कितनी प्रकाश की किरणें चाहिए? किसी भी वस्तु के कंप्लीट प्रतिबिंब बनाने के लिए अनंत प्रकाश की किरणें चाहिए। लेकिन आप समझ सकते हो कि प्रैक्टिकली हम अनंत प्रकाश की किरणों को बोर्ड पर ड्रा नहीं कर सकते। तो क्या करें, तो मिनिमम टू रेस कंपलसरी है, कम से कम दो किरणों का होना अनिवार्य है। वैसे तो प्रैक्टिकल लाइफ में पूरा प्रतिबिंब बनाने के लिए अनंत प्रकाश की किरणों की आवश्यकता होती है, जो वस्तु के हर पार्ट से परावर्तित होकर आती है और आपस में एक दूसरे को काटती है, तो कहीं जाके प्रतिबिंब बनता है। लेकिन ऐसा तो प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं, हम तो अनंत प्रकाश की किरणों को खींचने में एक तो हमारे पास जगह भी नहीं है, उतना हमारे पास टाइम भी नहीं होगा। तो दो प्रकाश की किरणों को आपस में इंटरसेप्ट कटवा दिया जाता है और उसी के आधार पर प्रतिबिंब बना दिया जाता है। तो हम इसके शीर्ष से जो नुकीला पार्ट आप देख रहे हो, यहाँ से हम दो प्रकाश की किरण आपतित करते हैं। एक प्रकाश की किरण मैंने ये आपतित किया और दूसरी प्रकाश की किरण मैंने ये आपतित किया, क्योंकि कम से कम दो प्रकाश की किरणें हमको इसके लिए चाहिए। अब जब दोनों प्रकाश की किरणें यहाँ पर आपतित होंगी तो यहाँ पर हमको परावर्तन शो करना है, तो यहाँ पर अभिलंब खींचना पड़ेगा। एक अभिलंब इसके लिए खींच दिया, ये एक अभिलंब इसके लिए खींच दिया, दो अभिलंब खींचना पड़ेगा, क्योंकि अभी आपने देखा है कि प्रकाश की किरणों का परावर्तन हम अभिलंब की सहायता से करते हैं। अब यहाँ पर होगा क्या, देखो जब प्रकाश की किरणों के यहाँ से परावर्तन होगा तो थोड़ा ध्यान देना, यहाँ से अब हम वास्तव में हुआ क्या है, देखो फिगर परफेक्ट बनाने की आप कोशिश करना, मैं बहुत मेहनत करके परफेक्ट फिगर बनाता हूं और आप उसी से सीखो। अब यहां पर हुआ क्या है, ध्यान से सुनना। यहां पर हुआ क्या है ये चीज आप ध्यान से समझना। देखो यहां पर ये ए बी एक वस्तु है, ए बी एक वस्तु है, यहां से एक प्रकाश की किरण ये और दूसरी प्रकाश की किरण ये यहां पर आपतित किया गया है। ओके, दो प्रकाश की किरणों के यहां पर आपतित किया गया। दोनों प्रकाश की किरणें यहां पर आपतित होने के बाद इस दिशा में दोनों परावर्तित हो गए, ऐसे परावर्तित हो गए। अब इन किरणों को आप देख रहे हो कि दोनों प्रकाश की किरणें आगे इस प्रकार से फैलते हुए जा रही हैं, दोनों प्रकाश की किरणें आगे इस तरह से फैलते हुए जा रही हैं और आगे इनके आपस में काटने का कोई संभावना नहीं है। आगे चल के दोनों प्रकाश की किरणें एक दूसरे को कभी नहीं काटेंगे क्योंकि दोनों दूर फैलते हुए जा रही हैं। तो इन दोनों प्रकाश की किरणों को हमने पीछे बढ़ाया। तो अभी मैंने आपको बताया कि जब तो प्रकाश की किरणें एक दूसरे को नहीं काटती बल्कि पीछे बढ़ाने पर काटती हुई प्रतीत होती हैं तो वहां पर आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो यहां पर बन जाता है एक आभासी प्रतिबिंब और यह प्रतिबिंब है क्या, A dash B dash. A dash B dash इसका आभासी प्रतिबिंब है जो पीछे बढ़ाने पर बना हुआ है। इस प्रकार से समतल दर्पण प्रतिबिंब का निर्माण करता है। इस प्रकार से समतल दर्पण प्रतिबिंब का निर्माण करता है। और इसकी विशेषता क्या-क्या होती है ये देखते जाओ। तो इसकी विशेषता क्या होती है प्रतिबिंब की, पहला ये कि दर्पण के पीछे बनता है, दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर, दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर जितनी दूरी पर जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने होता है। अब इसकी विशेषताओं को हम समझते जा रहे हैं, यही एग्जाम में आपका प्रश्न हो सकता है। पहली विशेषता क्या कि प्रतिबिंब दर्पण के पीछे प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु। मान लो यहाँ पर दर्पण से वस्तु की दूरी मान लो d है, तो यहाँ से दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी भी क्या होगा, d होगा। पहली विशेषता। दूसरी विशेषता क्या है, आप यहाँ पर चित्र में देख रहे हो कि यह सीधा बनता है। ये हमेशा समतल दर्पण हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनता है, बनाता है, और सीधा प्रतिबिंब होने के कारण यह क्या होता है, आभासी होता है। माने समतल दर्पण से बना जो प्रतिबिंब होता है वह सीधा होता है तथा आभासी होता है। वो हमेशा सीधा होगा और आभासी होगा। दूसरी विशेषता। तीसरी विशेषता क्या है, वस्तु के आकार का होता है। वस्तु के आकार का कहने का मतलब वस्तु से ना तो छोटा ना तो वस्तु से बड़ा। मान लो हमारे पास पांच सेंटीमीटर का वस्तु है तो पांच सेंटीमीटर का प्रतिबिंब ही बनेगा, उससे बड़ा या छोटा नहीं बन सकता। जबकि अभी हम गोली दर्पण में बनेंगे पढ़ेंगे कि गोली दर्पण वस्तु के साइज के हिसाब से प्रतिबिंब छोटा या बड़ा दोनों हो सकता है। आगे हम पढ़ेंगे तो आपको एक्सप्लेन करेंगे। इस प्रकार से आप देखो कि समतल दर्पण में दर्पण के पीछे वस्तु के पीछे उतनी ही दूरी पर जितनी दूरी पर दर्पण के पीछे प्रतिबिंब लिखना है ना, दर्पण के पीछे उतनी दूरी पर जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने, दर्पण के पीछे प्रतिबिंब लिख दिया मैं यहाँ पर, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। दर्पण के पीछे प्रतिबिंब उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने। सेंटेंस अधूरा रहेगा, समझ नहीं आएगा। जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने आप लिख भी लेना, सीधा बनता है, आभासी बनता है और वस्तु के आकार का बनता है। ठीक है, यहां पर कुछ महत्वपूर्ण बात यह है जिसको आप ध्यान में रखना, किसी भी वस्तु का पूर्ण प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए, ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड में लिख देता हूं इसको मैं। किसी भी वस्तु का पूर्ण प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए, पूर्ण मतलब जितनी लंबाई का है, पूर्ण प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए दर्पण की लंबाई को दर्पण की लंबाई को वस्तु की लंबाई का वस्तु के लंबाई का कम से कम कम से कम आधा होना चाहिए।
ये ध्यान रखना। किसी भी वस्तु का पूर्ण प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए, जैसे मान लो कोई वस्तु छह फीट का है, सपोज मैं सिक्स फीट का हूं और मेरे को दर्पण में अपने सिर से पैर तक पूरा प्रतिबिंब को देखना है, कोई भाग कटे मत, तो मेरे को कम से कम तीन फीट के दर्पण का जरूरत पड़ेगा, कम से कम, बड़े से बड़ा तो कितना बड़ा भी हो सकता है, कम से कम उसका आधा। ये बात मैंने यहाँ पर लिखा है, किसी भी वस्तु का पूर्ण प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए दर्पण की लंबाई को वस्तु की लंबाई का कम से कम आधा होना चाहिए, ठीक है। और एक महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पर और लिख रहा हूं मैं फिफ्थ नंबर का, वो ये है, यदि वस्तु यदि वस्तु दर्पण की ओर की ओर you x से गति करे, मान लो क्या होता है, यदि वस्तु दर्पण की ओर दौड़ने लगे, मान लो वस्तु दर्पण की ओर you x से गति you x से गति करे तो प्रतिबिंब भी तो प्रतिबिंब भी दर्पण की ओर दर्पण की ओर you x से गति करता है, you x से गति करता है। ओके, ये ये पांच पॉइंट आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है और ये इससे रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि समतल दर्पण से प्रतिबिंब कैसे बनता है, ये मैंने आपको फिगर में एक्सप्लेन किया। उसके बाद बताया कि दर्पण के पीछे प्रतिबिंब उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने बनता है। प्रतिबिंब हमेशा सीधा और आभासी बनता है, वस्तु के आकार का बनता है। इसके बाद किसी भी वस्तु का पूर्ण प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए दर्पण की लंबाई को वस्तु की लंबाई का कम से कम आधा होना चाहिए। यदि वस्तु दर्पण की ओर you x से गति करे तो प्रतिबिंब भी दर्पण की ओर you x से गति करता है। क्लियर? ये इतने पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है और समतल दर्पण पर ये आपका कंप्लीट इंफॉर्मेशन है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज ध्यान में रखना, यहाँ बोला है कि दर्पण की ओर वेग से गति करे तो प्रतिबिंब भी दर्पण की ओर, लेकिन प्रतिबिंब वस्तु की ओर बोले तो टू you हो जाएगा आपेक्षिक चाल से। दर्पण की ओर बोले तो यू, लेकिन वस्तु की ओर बोल दे तो यू और यू जुड़ जाएगा, ऐड हो जाएगा और टू you हो जाएगा। तो ये समतल दर्पण का आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन है। इसके बाद हमको देखना है नेक्स्ट टॉपिक है हमारा पार्श्विक विस्थापन। देखो, पार्श्विक विस्थापन एक समतल दर्पण के बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है। इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं लेटरल इन्वर्सन। लेटरल इन्वर्सन, पार्श्विक विस्थापन। तो पार्श्विक विस्थापन होता क्या है? पार्श्विक विस्थापन मतलब उसके पार्श्व का विस्थापित हो जाना। पार्श्व का विस्थापित हो जाना मतलब आपने समतल दर्पण के सामने खड़े होकर कभी देखा होगा कि समतल दर्पण के सामने जब आप राइट हैंड मूव करते हो तो वहां पर दर्पण में लेफ्ट हैंड मूव होता हुआ दिखाई देता है। जब आप राइट हैंड मूव करते हो तो वहां पर लेफ्ट हैंड मूव होता हुआ दिखाई देता है। इसी को बोलते हैं हम क्या, पार्श्विक विस्थापन। मतलब समतल दर्पण की विशेषता क्या होती है कि वह किसी वस्तु के पूरे लेफ्ट पार्ट को राइट में और राइट वाले पार्ट को लेफ्ट पार्ट में इन्वर्ट कर देता है, इस प्रकार से। इसको बोलते हैं हम उसका पार्श्विक विस्थापन या लेटरल इन्वर्सन। तो ये उसकी एक विशेषता है जिसको ध्यान में रखना। बाकी इसमें मैं फिगर बनाने की जरूरत नहीं है। जैसे आपने देखा होगा एम्बुलेंस, एम्बुलेंस लिखा रहता है तो दर्पण में हम देखते हैं तो एम्बुलेंस की स्पेलिंग को उसी प्रकार से लिखा जाता है उल्टा, ताकि सामने व्हीकल चलाने वाले को यदि एम्बुलेंस का लेटर सीधा दिखाई दे ताकि उसको जल्दी साइड दे कि पीछे एम्बुलेंस का करके उसको जगह दे। तो ये इसी के कारण होता है जिसको हम बोलते हैं क्या, पार्श्विक विस्थापन। क्लियर। चलिए अब हम यहाँ पर देखें गोली दर्पण जिसमें अवतल दर्पण। मैंने आपको पहले बताया था कि अब एक एक दर्पण को हम बारी बारी से बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। तो जिसमें हम गोली दर्पण में सबसे पहले पढ़ लेते हैं अवतल दर्पण। अवतल दर्पण की क्या क्या विशेषता होती है, कैसे कैसे इससे इमेज बनता हो बनता है और क्या क्या इसकी विशेषता होती है, ये सभी चीज़ों को हमको यहाँ पर पढ़ना है। और इसमें प्रतिबिंब रचना का क्या नियम है ये अभी पढ़ना है। तो सबसे पहले हम एक अवतल दर्पण बना लें और अवतल दर्पण की सहायता से फिर हम कंप्लीट इसको एक्सप्लेन करते हैं आपको। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यही बेसिक है, ध्यान से समझना। ये हमने यहाँ पर एक अवतल दर्पण बनाया। अवतल दर्पण में इसके पार्ट क्या क्या होंगे ये समझ लो। पहले हम इसके उठे हुए पोर्शन को पॉलिश एरिया से शो करेंगे इस तरह से। ये पॉलिश किया हुआ एरिया है ये। इसके बाद दर्पण में कौन कौन से पॉइंट्स होते हैं ये हमको समझना है, इसके अंगों को समझना है। तो यहां पर एक पॉइंट मैं बता रहा हूं P, और P फॉर होता है पोल और हिंदी में इसको कहते हैं ध्रुव। तो दर्पण के ठीक मध्य में एक बिंदु होता है जिसको P से प्रदर्शित करते हैं और P फॉर पोल होता है, इसको ध्रुव कहते हैं। अब देखो दर्पण जिस गोले से काट के बनाया जाता है, अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि दर्पण को हम क्या करते हैं, गोले से काट के बनाते हैं। इस प्रकार से ये गोला है। अब इस गोले का जो केंद्र होगा, इस गोले का जो केंद्र होगा, यदि हम इस छोटे से टुकड़े को इस गोले से काट के निकालेंगे तो इस गोले का जो केंद्र है उसी को हम क्या कहते हैं, वक्रता केंद्र कहते हैं। उसी को इसका वक्रता केंद्र कहते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर एक पॉइंट हमको मिलेगा जिसको हम क्या कहेंगे, ये इसको सी कहेंगे, सी, और सी यहाँ पर वक्रता केंद्र है, सी माने वक्रता केंद्र।
सी माने वक्रता केंद्र, इंग्लिश में बोलते हैं centre of curvature, centre of curvature ये कहलाता है वक्रता केंद्र। तो सी यहां पर ये वक्रता केंद्र है, क्लियर यहां तक। इसके बाद पोल और सी के बीच में, पोल और सी के बीच में ठीक मध्य बिंदु में एक पॉइंट होता है जिसको हम एफ से प्रदर्शित करते हैं, और यहां पर एफ मतलब होता है फोकस, इसको हम फोकस कहते हैं, हिंदी में भी अपन फोकस ही कह देते हैं। तो एफ क्या है यहाँ पर, फोकस है। तो क्या क्या मैंने पॉइंट बताया, पी पोल कहलाता है, एफ इसका फोकस कहलाता है, सी क्या है सेंटर ऑफ कर्वेचर, वक्रता केंद्र कहलाता है। इसके बाद देखो यहाँ पर एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है कि यदि हम इसके दोनों सिरों को मिला दें, इस किनारे और उस किनारे को इस तरह से हम मिला दें, तो ये जो आप डॉटेड लाइन देख रहे हो इसको बोलते हैं दर्पण का द्वारक। ये डॉटेड लाइन कहलाता है द्वारक, द्वारक माने द्वार, अपर्चर, दर्पण का द्वारक इंग्लिश में अपर्चर बोलते हैं। ये है दर्पण का द्वारक, द्वारक मतलब उसका द्वार, जहां पर, जहां पर प्रकाश की किरणें जितने एरिया तक प्रवेश कर सकती हैं, ऐसा कह सकते हो। तो मान लो हम यहाँ पर इसका नाम दे दिए एम एम डैश, तो एम एम डैश क्या है, इसका दर्पण का द्वारक है। तो ये मैंने आपको बताया कि अवतल दर्पण में क्या-क्या पार्ट होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से अवतल दर्पण के इसके पार्ट होते हैं। ध्यान रखना इसका फोकस और वक्रता केंद्र दोनों क्या होता है, अंदर की ओर होता है, मतलब जो पॉलिश एरिया होता है उधर होता है, इनको आपको समझना है। तो अवतल दर्पण के इतने पार्ट होते हैं, एक बार मैं रिपीट करता हूं, ध्यान दो। पी पोल है, पोल माने ध्रुव, एफ क्या है, फोकस होता है, एफ फोकस है, सी वक्रता केंद्र है, सेंटर ऑफ कर्वेचर, और एम एम डैश क्या है, दर्पण का द्वारक है। अब हम इसी तरह से पढ़ लेते हैं कि उत्तल दर्पण कैसा होता है, कि उत्तल दर्पण से किस तरह का कंडीशन बनता है। पहले दर्पण को पढ़ लें, फिर उसके बारे में हम पूरा डिटेल स्टडी और करेंगे। अब हम देखते हैं उत्तल दर्पण। ये हम बना रहे हैं उत्तल दर्पण। अब इसका जो पॉलिश वाला एरिया है वो अंदर की ओर रहेगा। ये यह इसका मुख्य अक्ष है। यहां पर देखो ये वाला जो पॉइंट है ये पोल होगा, आप समझ सकते हो, बाकी तो मैं आपको बता दिया। अब ये यहाँ पर इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर सी होगा, ये इसका फोकस एफ होगा और परावर्तक सतह यहाँ पर इधर है देखो, तो ये होता है। और दर्पण का द्वारक यहाँ पर आपको बताने का जरूरत नहीं है, सब तो मैं आपको पहले ही एक्सप्लेन कर दिया। ये एम एम डैश क्या होगा, इसका द्वारक होगा।
तो पुनः उसको लिखने का जरूरत नहीं है, आप समझ गए। तो इसमें होता है दोनों दर्पण में खास बात क्या देख रहे होगे कि ये वाले मिरर में क्या होता है, इसके फोकस और इसका वक्रता केंद्र सेंटर ऑफ कर्वेचर दोनों पालिश वाले एरिया में होता है। और यहाँ पर देख रहे हो ये दोनों क्या होता है, माने चमकीले सतह में होता है, ये उल्टे साइड में होता है। इसके कारण चिन्ह परिपाटी में इसके फोकस दूरी के मान पर प्रभाव पड़ता है। आगे मैं उसको एक्सप्लेन करूंगा। तो ये तो हो गया उत्तल और अवतल दर्पण। अब हम देखते हैं इसमें चिन्ह परिपाटी क्या होती है। गोली दर्पण से प्रतिबिंब रचना के नियम फिर मैं एक साथ आपको समझाऊंगा। तो उत्तल दर्पण अवतल दर्पण, इसमें चिन्ह परिपाटी मैं यहीं पर एक्सप्लेन कर देता हूं चिन्ह परिपाटी को, ठीक है। अच्छा एक काम करें, चिन्ह परिपाटी समझाने से पहले मैं आपको गोली दर्पण से प्रतिबिंब रचना के नियम समझा देता हूं। तो गोली दर्पण से प्रतिबिंब रचना का नियम समझने पर आपको चिन्ह परिपाटी ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो गोली दर्पण से प्रतिबिंब रचना के नियम को मैं दो पार्ट में आपको समझा रहा हूं, एक पार्ट में अवतल के लिए और एक में उत्तल के लिए। तो लेफ्ट साइड में मैं आपको अवतल दर्पण के लिए। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, अब हम पढ़ने वाले हैं कि किसी भी गोली दर्पण से प्रतिबिंब कैसे बनता है। तो पहले हम देखें अवतल दर्पण। तो अवतल दर्पण हम बना लें और प्रतिबिंब रचना के नियम फिर हम यहाँ से पढ़ेंगे। बार बार एक बात आपको बोल रहा हूं कि सबसे महत्वपूर्ण बात है प्रतिबिंब बनाना। तो प्रतिबिंब को आपको अच्छे से बनाना है और जिस स्टेप पर मैं बनाता हूं उसको आप फॉलो करिए, उसी तरीके से आप आसानी से उसको बना पाओगे। ये अवतल दर्पण है, ये शो करना बहुत जरूरी है। अब यहां पर देखो, ये इसका कहलाता है मुख्य अक्ष, इसको हम इसका मुख्य अक्ष कहते हैं। जैसे अभी मैं आपको समझाया दोनों फिगर, तो यहाँ पर यह भी बता दूं मैं कि ये जो व्हाइट कलर का मैंने लाइन खींचा हुआ है ये इसका मुख्य अक्ष कहलाता है, प्रिंसिपल एक्सिस, मतलब इसके पोल और सी से होकर जाने वाला लाइन, यहां पर हम इसको इसका मुख्य अक्ष कहेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस। तो यहां पर देखो ये ध्रुव है इसका, यहां पर एक पोल है। तो प्रतिबिंब रचना के नियम क्या हैं? प्रतिबिंब रचना के तीन नियम हैं। ये एक ऐसा टॉपिक है कि यदि आप प्रतिबिंब रचना के नियम को नहीं समझोगे तो समझो कि पूरा चैप्टर में आपको कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आया, कोई काम का ही नहीं है। तो पहले हमको ये समझना है कि प्रतिबिंब बनाने के लिए अभी मैंने आपसे डिस्कस किया कि कम से कम दो किरणें चाहिए। तो प्रतिबिंब बनाने के लिए दो किरण चाहिए, तो हम क्या है उनको किस तरह से आपतित करते हैं और किधर वो परावर्तित होता है, ये हमको एक्सप्लेन करना है। देखो तो पहला नियम क्या है, जो प्रकाश की किरण, जो प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती है, देखो ये मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती है, वह अवतल दर्पण से परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर जाती है। पहला नियम ध्यान से सुनो, पहला नियम मैं क्या बताया, जो प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती है वह परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर चली जाती है। इस पॉइंट को हमने यह कह दिया फोकस, ये फोकस से चली जाती है। पहला नियम, जो मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होगी वह परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर जाएगी, ये इसका फर्स्ट रूल है। सेकंड रूल क्या कहता है, देखो कि जो प्रकाश की किरण फोकस से होकर आएगी, अब इसका ठीक उल्टा, जो प्रकाश की किरणें फोकस से होकर आएगी वो परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समानांतर होकर चली जाती है। ये दूसरा नियम है। एक बार रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनो। दूसरा नियम क्या कहता है कि जो प्रकाश की किरणें फोकस से होकर आएंगी, ये फोकस से होकर आती है, वो परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाती है। तो फोकस से होकर आने वाली प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष से समानांतर होकर जाती है। ये जो समानांतर आती है वो फोकस से जाती है, और जो फोकस से आती है वो समानांतर जाती है, ठीक उल्टा वर्क है। ये दो नियम हो गए। तीसरा नियम सबसे महत्वपूर्ण है, और वह नियम क्या कहता है कि जो प्रकाश की किरणें, हम्म, ग्रीन कलर से ले रहा हूं मैं इसको, जो प्रकाश की किरणें वक्रता केंद्र से होकर जाती है, ये वक्रता केंद्र है, जो प्रकाश की किरणें वक्रता केंद्र से होकर जाती है वह उसी दिशा में वापस लौट जाती है। ये तीसरा नियम है। तीसरा नियम कहता है कि जो प्रकाश की किरणें वक्रता केंद्र से होकर जाती हैं वह परावर्तन के पश्चात उसी मार्ग से वापस लौट जाती हैं। तो जो प्रकाश की किरणें वक्रता केंद्र से होकर जाती हैं वह उसी मार्ग से वापस लौट जाती हैं। और इसका कारण क्या है कि वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली प्रकाश की किरणें लंबवत होती हैं। अभी मैंने आपको समतल दर्पण में पढ़ाया कि जो प्रकाश की किरणें लंबवत आपतित होती हैं वह उसी दिशा में वापस लौट जाती हैं। तो वक्रता केंद्र से होकर आने वाली जो प्रकाश की किरणें होती हैं वह सतह पर लंबवत होती हैं। अब आप पूछोगे सर क्यों? तो लंबवत होने का कारण क्या है कि जो प्रकाश की किरणें वक्रता केंद्र से होकर जाएंगी वो त्रिज्या होंगी। वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली हर रेखा त्रिज्या होती है, अपने परिधि पर लंब होता है, और त्रिज्या हमेशा परिधि पर लंब होता है, इसलिए उसी दिशा में वापस लौट जाती है। तो ये तीन नियम को आपको ध्यान रखना है। जब तक ये तीन नियम को आप ध्यान में नहीं रखोगे आप प्रतिबिंब नहीं बना पाओगे। तो ये कहलाता है अवतल दर्पण से प्रतिबिंब रचना के नियम। अब हम देखते हैं उत्तल दर्पण से। यह हो गया अवतल दर्पण से। अब हम दूसरा देखते हैं अवतल दर्पण से। अवतल दर्पण से किस प्रकार से प्रतिबिंब बनता है यह देखते हैं। तो पहले अवतल दर्पण बना लें अपन। अच्छा, यहां पर एक और नियम यह है, चलो मैं बता दूं फिर समझाता हूं उसके बाद। वस्तु को हमेशा दर्पण के बाईं ओर रखा जाएगा, ध्यान रखना, यह भी एक नियम है। वस्तु हमेशा दर्पण के बाईं ओर रखा जाएगा।
वस्तु को हम दर्पण के दाईं ओर नहीं रख सकते। चिन्ह परिपाटी में समझाता हूं उसको मैं, चिन्ह परिपाटी में और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नियम बहुत है ना दर्पण में, उसी को समझना तो मुख्य बात है। ये हमने पॉलिश वाला एरिया बना दिया इसको, अब ये हो गया उत्तल दर्पण। ये इसका मुख्य अक्ष है, ये इसका मुख्य अक्ष है। अब यहां पर देखो प्रतिबिंब रचना के नियम क्या है। आपको स्पष्ट रूप से ये चीज दिखाई दे रहा है कि ये यदि पोल है तो इसका फोकस इधर होगा और इसकी वक्रता त्रिज्या इधर होगी। तो यहां पर प्रतिबिंब रचना के नियम को थोड़ा अलग ढंग से समझना पड़ेगा। देखो पहला क्या, जो प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होगी, ये वस्तु इधर होगा तो जो प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होगा वह होगा क्या, फोकस से होकर जाता हुआ प्रतीत होगा, जाएगा नहीं, ये फोकस से होकर जाता हुआ प्रतीत होगा। भाई बहुत महत्वपूर्ण बात है, ध्यान से सुनो। ये तो हुआ क्या है यहां पर, जो प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती हैं वह दर्पण के सतह के पर परावर्तन के पश्चात इस तरह से परावर्तित होती हैं कि देखने से लगे वो फोकस से आ रही हैं। देखने से क्या लगे कि वो फोकस से आ रही हैं और इस तरह से उसका परावर्तन होता है। क्लियर। दूसरी, दूसरा नियम क्या है, जो फोकस से होकर फोकस की ओर आती हुई प्रतीत होगी, जो प्रकाश की किरण फोकस की ओर आती हुई प्रतीत होगी। चलो ये मैं ले लिया, ये फोकस की ओर आती हुई ये ले लिया, मान लो मैं इसको डॉटेड लाइन बना देता हूं, ये फोकस की ओर आती हुई प्रतीत हो रही है तो वो परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाती है। यहां से परावर्तन के पश्चात ये मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाएगी। दूसरा नियम, दूसरा नियम क्या बताया, जो प्रकाश की किरणें इसके फोकस की ओर आती हुई प्रतीत होती हैं वो परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाती है। देखो मुख्य अक्ष के समानांतर हो गई, जो मैंने येलो कलर से बनाया है। और तीसरा देखो, तीसरा फिर मैं यहां पर ग्रीन कलर से बना रहा हूं तीसरा नियम को। वो नियम क्या कहता है कि जो इसके वक्रता केंद्र की ओर आती हुई प्रतीत होगी, वक्रता केंद्र की ओर आती हुई प्रतीत होगी। यहां पर मैं इसको डॉटेड कर दूं क्योंकि दर्पण को पार करके किरणें थोड़ी आएंगी, आती हुई प्रतीत हो रही है, वह उसी दिशा में वापस लौट जाती है।
जो वक्रता केंद्र की ओर आती हुई प्रतीत होती है वह सेम डायरेक्शन में वापस लौट जाती है। ये तीसरा नियम है। तो भाई ये नियम थोड़ा सा कठिन है, ध्यान से सुनना। अवतल दर्पण से प्रतिबिंब बनने का नियम बहुत आसान है, और अवता उसमें उत्तल दर्पण में अवतल, इसको भी अवतल लिख दिया क्या, अरे ये होगा उत्तल, अवतल ये उत्तल है भाई, दो बार बार वही भी लिख दिया धोखे से। चलो ये उत्तल दर्पण है, ओके। तो ये है प्रतिबिंब रचना के नियम, और ये नियम आपको बहुत अच्छे से याद रहना चाहिए, बहुत अच्छे से याद रहना चाहिए, अदरवाइज फिर आपको कुछ भी नहीं बनेगा। तो मैं समझता हूं ये दोनों समझ में आ गया होगा। इसके बाद प्रतिबिंब बनाऊंगा तो सब समझ में आ जाएगा। इसके बाद मैं आपको बताता हूं चिन्ह परिपाटी। तो चिन्ह परिपाटी समझाने के लिए मैं आपको कोई भी एक दर्पण ले लेता हूं, कोई भी एक दर्पण से हम इसको समझा सकते हैं। मान लो मैं यहाँ पर अवतल दर्पण ले लिया, यहाँ पर मैं एक अवतल दर्पण बना लेता हूं ये, और यहाँ से मैं आपको पूरे चिन्ह परिपाटी को एक्सप्लेन कर देता हूं। यह है अवतल दर्पण। चिन्ह परिपाटी को यदि आप ढंग से नहीं समझोगे तो न्यूमेरिकल्स में किसी न्यूमेरिकल में आपका प्रॉपर आंसर नहीं आएगा, क्योंकि जब भी हम इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो हमको वहां पर चिन्ह परिपाटी के साथ ही वैल्यू को पुटअप करना होता है, ठीक है। तो देखो चिन्ह परिपाटी क्या कहता है कि जो प्रकाश के किरण, देखो हमेशा वस्तु को दर्पण के बाईं ओर ही रखा जाएगा। मैं लिख दूं क्या चिन्ह परिपाटी को, एक एक पॉइंट में मैं लिखते जाता हूं। पहले पहले देखो, पहला वस्तु दर्पण के बाईं ओर। अब आप बोलोगे कि सर ऐसा क्यों, तो ये परिपाटी है, परिपाटी मतलब माना गया चीज है। वस्तु दर्पण के बाईं ओर रखा जाता है, बाईं ओर लेफ्ट साइड में रखोगे, ये पहला नियम। तो मान लो इधर वस्तु रहेगा, अब इस साइड में वस्तु रहेगा, वस्तु मैं बना ही देता हूं, ये मान लो वस्तु है, तो वस्तु दर्पण के बाईं ओर रहेगा, दर्पण इसके बाईं ओर रहेगा। इसके बाद पहला नियम क्या कहता है कि सभी दूरियों को ध्रुव से मापा जाएगा। ये इसका पोल है P, तो समस्त दूरियों को ध्रुव से मापा जाता है। दूसरा नियम, सभी दूरियों को, सभी दूरियों को ध्रुव से मापा जाता है। ये दूसरा नियम, मतलब दूरी को हम यहीं से मेजरमेंट करेंगे, कहां से, पोल से। अब देखो ये आपतित किरण है, यहां पर ये इसका आपतित किरण है, ये तो यदि आपतित किरण, ये आपतित किरण है और ये आपतित किरण के विपरीत दिशा है, तो जो आपतित किरण की दिशा है उस दूरी को हम क्या लेंगे, पॉजिटिव लेंगे, और आपतित किरण के जो विपरीत दिशा होगा उस दूरी को हम क्या लेंगे, निगेटिव लेंगे। तो दूसरा नियम कहता, कहलाता है कि आपतित किरण की दिशा में मापी गई दूरियां धनात्मक लेते हैं। तीसरा नियम, आपतित किरण, आपतित किरण की दिशा में, आपतित किरण की दिशा में मापी गई दूरियां, मापी गई दूरियां धनात्मक। माने जब आप आपतित किरण की दिशा, दिशा में दूरी मापोगे पोल से ना, पोल से, ध्रुव से, तो जब ध्रुव से आप आपतित किरण की दिशा में दूरी मापोगे तो उसको धनात्मक लोगे। और चौथा नियम कहता है आपतित किरण के विपरीत दिशा में, आपतित किरण के विपरीत दिशा में, आपतित किरण के विपरीत दिशा में मापी गई दूरियां ऋणात्मक लेते हैं, ऋणात्मक लेते हैं। ये दूसरा नियम, आपतित किरण की दिशा में मापी गई दूरियां धनात्मक और आपतित किरण के विपरीत दिशा में, मतलब यदि इधर उल्टा मापोगे तो ऋणात्मक और इधर सीधा मापोगे यहां से, मतलब इस दिशा में समझ लो, इधर जो मापोगे उसको ध्रुव से इधर मापोगे उसको पॉजिटिव लोगे। ये बल्कि ऊपर वाले को मिटा देता हूं, कंफ्यूजन मत हो, यहां पर कई लोग को कंफ्यूजन हो जाता है। तो ध्रुव से मापोगे तो इधर मापोगे, ध्रुव से आगे मापोगे तो पोल से दाएं तरफ मानोगे पॉजिटिव, पोल से बाएं तरफ मापोगे उसको निगेटिव लोगे, ऐसा समझ सकते हो। ओके, अब इसके बाद देखो महत्वपूर्ण रूल एक ये है कि मुख्य अक्ष से ऊपर जो दूरी मापोगे, मुख्य अक्ष से ऊपर, मुख्य अक्ष से ऊपर मापी गई दूरी को हम धनात्मक लेंगे और मुख्य अक्ष से नीचे मापी गई दूरी को हम ऋणात्मक लेंगे। ठीक, तो पांचवा पॉइंट मैं यहां पर नीचे में लिख देता हूं, पांचवा पॉइंट में दोनों को एक साथ कंबाइन लिख देता हूं। फिफ्थ नंबर का पॉइंट, मुख्य अक्ष के ऊपर, मुख्य अक्ष के ऊपर धनात्मक तथा नीचे ऋणात्मक लेते हैं, ऋणात्मक लेते हैं, ये ध्यान रखना। इतने नियम को आपको याद रखना है। मैं प्रॉपर बोर्ड में लिख रहा हूं, आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट हो। जनरली हम इलेवन ट्वेल्थ क्लास का जब क्लास लेते हैं तो इतना डिटेल में नहीं लिखते, एक्सप्लेन करते हैं, स्टूडेंट समझ जाते हैं। लेकिन मैं टेंथ क्लास के स्टैंडर्ड के लेवल से आपको सबको यहाँ पर लिख भी रहा हूँ, बहुत आराम से एक एक चीज़ को मैं आपको समझा रहा हूँ। और मैं पहले ही डिस्कस कर चुका, वो इसलिए क्योंकि मैं टेंथ क्लास से ही आपका बेस बहुत स्ट्रांग करना चाहता हूँ आगे के लिए, तो आप उसी हिसाब से ध्यान से पढ़ना और नोट्स भी प्रॉपर बनाना। तो ये है नियम चिन्ह परिपाटी, ठीक है। तो ये नियम आप नोट कर लोगे और इसके नोट्स बना लोगे। चलिए, तो हमने देख लिया चिन्ह परिपाटी क्या होता है। इसके बाद हमने देख लिया कि गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब रचना का नियम क्या होता है, और उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे अवतल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना। अब देखो यहाँ पर एक बहुत महत्वपूर्ण चार्ट आपको दिखाई दे रहा है। ये चार्ट में हम आपको ये बताएंगे कि अवतल दर्पण प्रतिबिंब कैसे बनाता है। तो अवतल दर्पण छह कंडीशन में प्रतिबिंब बनाता है, सिक्स पोजीशन। अवतल दर्पण से प्रतिबिंब बनाने के कितने पोजीशन होते हैं? सिक्स पोजीशन होते हैं। अवतल दर्पण के छह पोजीशन होते हैं। यह है अवतल दर्पण, और उत्तल का तो केवल एक या दो भी कहते हैं, एक ही मान के चलो, उसको आगे पढ़ाऊंगा मैं। तो अवतल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना, भाई यहाँ पर हमको समझना है कि अवतल दर्पण प्रतिबिंब कैसे बनाता है। तो ये चार्ट को आपको सबसे पहले समझना है, इसके बाद एक एक करके मैं सभी का फिगर बना के आपको बताऊंगा, सबका रे डायग्राम भी बना के बताऊंगा आप, लेकिन मेरे बताने के बाद आपको अच्छे से उसकी प्रैक्टिस कर लेना है। देखो पहला क्या, फोकस के भीतर मतलब ध्रुव और फोकस के बीच, <coughs> जब वस्तु क्या हो, <coughs> ध्रुव और फोकस के बीच हो, तो उस कंडीशन में वह दर्पण के पीछे बनता है, दर्पण के पीछे बनता है, बड़ा और विवर्धित बनता है, विवर्धित मतलब बड़ा, मैग्नीफाइंग बनता है, और आभासी और सीधा बनता है। वैसे मैं आपको फिगर बनाना यहां से शुरू करूंगा, सिक्स से। सिक्स से मैं अनंत से वस्तु को लाऊंगा तो ज्यादा आसानी से समझ में आता है, मेरे को मालूम है, लेकिन चार्ट में हमने इस तरह से बना दिया है। ध्यान रखना, जब वस्तु अनंत पर हो, जब वस्तु अनंत पर हो तो प्रतिबिंब कहां पर बनता है? फोकस पर बनता है। अत्यधिक ह्रासित मतलब छोटा, ह्रासित मतलब होता है छोटा, माने बिंदु के बिंदु के आकार का कह सकते हो। छोटा मतलब इतना छोटा होता है कि वह बिंदु के आकार का होता है।
उसके बाद वास्तविक और उल्टा, यह होता है वास्तविक और उल्टा बनता है। इसके बाद देखो जब सी के बाहर, मतलब सी से बाहर हो, माने अनंत और सी के बीच, उस कंडीशन में वह एफ और सी के बीच बनता है, छोटा बनता है, वास्तविक और उल्टा बनता है। फिर जब वो सी पर आ जाता है तो सी पर आता है तो प्रतिबिंब भी सी पर ही बनता है, सी माने सेंटर ऑफ कर्वेचर पर बनता है। उसके बाद वस्तु के बराबर बनता है और फिर प्रतिबिंब और वास्तविक उल्टा और बनता है। प्रतिबिंब की प्रकृति वास्तविक और उल्टा होता है। इसके बाद देखो एफ और सी के बीच जब होता है तो सी के बाहर होता है और बड़ा बनता है, फिर वास्तविक और उल्टा बनता है। इसके बाद फिर फोकस पर जब होता है तो अनंत पर प्रतिबिंब बनता है, अत्यधिक बड़ा बनता है, वास्तविक और उल्टा बनता है और ये फोकस पर ये बनता है। तो इससे हमको प्रतिबिंब को बना के देखना है और मैं आपको सबसे पहले सिक्स से स्टार्ट करूंगा समझाने के लिए। तो ये चार्ट में जो नंबरिंग मैं किया हूं उसके हिसाब से, क्योंकि जब वस्तु अनंत पर होता है तो वहां से समझने में हमको ज़्यादा आसानी होती है, ठीक है, वहां से समझने में हमको आसानी होती है। तो चलिए प्रतिबिंब बनाते हैं तभी समझ में आएगा, ऐसा चार्ट से आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला है। सबसे पहले हम प्रतिबिंब बनाएंगे एक एक करके। तो मैं सिक्स नंबर के पोजीशन को पहले बता रहा हूं। सिक्स नंबर पोजीशन क्या है? जब वस्तु कहां पर हो, अनंत पर। एक एक करके मैं हर स्लाइड पर केवल एक चित्र बना रहा हूं, ध्यान से समझना। तो वस्तु जब अनंत पर हो और हम बना रहे हैं गो अवतल दर्पण, ठीक है, हम अवतल दर्पण बना रहे हैं, तो ध्यान रखना ये अवतल दर्पण है। ये अनंत वाला तो बहुत आसान है, इसीलिए मैं छह से सिक्स नंबर से समझाना इसीलिए स्टार्ट किया क्योंकि सबसे आसान यही होता है। तो अनंत से जो प्रकाश की किरणें आएंगी वो मुख्य अक्ष के समानांतर आएंगी। अनंत से जो प्रकाश की किरणें आएंगी वो मुख्य अक्ष के समानांतर। ये अनंत से आती है प्रकाश की किरणें इस तरह से, और जब अनंत से प्रकाश की किरणें आएंगी तो वो परावर्तन के पश्चात कहां पर आएंगी, फोकस पर। अभी हमने नियम में पढ़ा है कि जो प्रकाश की किरणें अनंत से आती हैं वो दर्पण से परावर्तन के पश्चात फोकस पर मिलती हैं, तो ये आके फोकस पर मिल जाएंगी। तो ये क्या होगा, इमेज होगा। आई यहाँ पर इमेज होगा। अब देखो अनंत पर, अनंत से आने वाली प्रकाश की किरणें फोकस पर मिलती हैं, इसलिए फोकस पर क्या होता है, इसका इमेज बनता है। और यहाँ पर आप देख रहे हो बिंदु के आकार का बनता है। तो यहाँ पर चार्ट में लिखा हुआ है देखो कि जब वस्तु अनंत पर होता है तो फोकस पर प्रतिबिंब बनता है। देखो फोकस पर प्रतिबिंब बन गया। फिर चार्ट में क्या कहा गया है कि अत्यधिक हासित मतलब छोटा या बिंदु के आकार का बनता है। देखो यहाँ पर बिंदु के आकार का बना हुआ है। फिर क्या बनता है, वास्तविक और उल्टा। तो वास्तविक क्यों बना? क्योंकि वास्तव में काटा हुआ है इसलिए वास्तविक, लेकिन बिंदु का कोई उल्टा सीधा तो होता नहीं, तो हम उसको उल्टा क्यों बोल दिए? क्योंकि वो वास्तविक है। तो ये पहला कंडीशन है और पहला कंडीशन बहुत ही आसान है। ओके, चलो अब हम पढ़ते हैं फिफ्थ नंबर का। उल्टा पढ़ा रहा हूं मैं आपको सिक्स से, अब मैं बता रहा हूं आपको फाइव नंबर का, फिफ्थ नंबर का। फिफ्थ नंबर क्या होता है, जब वह अनंत और सी के बीच में हो। जब वस्तु कहां पर हो, अनंत और सी, मतलब अब धीरे धीरे किधर आ रहा है, वो दर्पण की ओर आ रहा है। ठीक है, तो चलो इससे प्रतिबिंब कैसे बनेगा ध्यान देना। देखो भाई, प्रतिबिंब बनाने का जो तरीका है उसको मैं आपको कितना भी समझा दूं, जब तक आप उस पर स्वयं प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक वह आपसे नहीं बनने वाला है, तब तक आपसे वह नहीं बनने वाला है। इसलिए आपको अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करनी है, वही हो पाएगा। और आप बोलोगे कि सर तो फटाफट बना दिए थे तो उसमें गड़बड़ होगा। बहुत पेशेंस के साथ आपको एक एक उसका प्रैक्टिस करना है। अब वस्तु को हमको यहाँ पर बनाना होगा, तो वस्तु को हम यहाँ पर बना देते हैं मुख्य अक्ष में। ये मान लो हमारा वस्तु है जो अनंत और सी के बीच में है। अभी इसमें आप कुछ मत करना, कहीं पर कोई पोजीशन मत लिखना, आपको पहले से पता होना चाहिए। चार्ट तो आपको पहले से पता होना चाहिए। देखो चार्ट पहले याद होना चाहिए। जब सी के बाहर होता है तो एफ और सी के बीच में प्रतिबिंब बनता है, एफ और सी के बीच में प्रतिबिंब बनेगा। ये चार्ट बिना तो कोई काम होना ही नहीं आपका। तो सबसे पहले हम क्या किए, इसमें मुख्य अक्ष के समानांतर प्रकाश की किरण आपतित कर लिए। ये ये मुख्य अक्ष के समानांतर प्रकाश आपतित कर लिए, ठीक है। और दूसरी प्रकाश की किरण को हम वक्रता केंद्र से इस प्रकार से हम लेके चले जाते हैं, ये वक्रता केंद्र से। तो इसको फोकस से लेके जाएंगे इस तरह से। तो अब यहाँ पर क्या हुआ देखो कितना क्लियर, बहुत आसान है, प्रैक्टिस होना चाहिए बस। ये मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती है, वो होके चली जाती है कहाँ से, फोकस से। ये फोकस से होके चली गई। जो प्रकाश की किरण वक्रता केंद्र से होकर जाती है वह उसी दिशा में वापस लौट जाती है। तो दोनों परावर्तित किरणें, ये परावर्तित किरणें, ये परावर्तित किरणें, दोनों एक दूसरे को यहाँ पर काटती हैं। तो यहाँ पर क्या बनेगा, उसका प्रतिबिंब बनेगा। तो ये मैंने इसका प्रतिबिंब यहाँ पर बना दिया। सपोज ये मैं इसको येलो कलर से बना दिया, ये इसका प्रतिबिंब होगा। तो ये वस्तु का प्रतिबिंब है जो आपको यहाँ पर दिख रहा है। ये वस्तु है ए बी, तो प्रतिबिंब क्या हो जाएगा, ए डैश बी डैश। अब यहाँ पर आप देख रहे हो कि सी और एफ के बीच में बन रहा है इमेज। यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ कि पहला क्या है, सी और एफ के बीच में बन रहा है। देखो सी और एफ के बीच में बन रहा है। दूसरा क्या बन रहा है, वस्तु से छोटा बन रहा है, आप चित्र में देख रहे हो कि वस्तु से छोटा है ये, वस्तु इतना बड़ा है और प्रतिबिंब इतना बड़ा है, तो वस्तु से छोटा है। तीसरा महत्वपूर्ण बात क्या है, देख रहे हो कि ये उल्टा बन रहा है, ये उल्टा बना हुआ है देखो, और उल्टा बना हुआ है इसलिए क्या है वो वास्तविक है। ये है प्रतिबिंब की विशेषता, ये प्रतिबिंब की विशेषता है कि सी और एफ के बीच बनेगा, वस्तु से छोटा उल्टा और वास्तविक बनेगा। चार्ट को आप टेली करके देख लो, ये सी और एफ के बीच में बना, माने एफ और सी के बीच, वस्तु से छोटा बना, वास्तविक और उल्टा बना। ठीक है, इस प्रकार से आप उसको करोगे। तो ये तो आपको क्वेश्चन का फिगर का प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। मैं सभी फिगर को आपको बना के बता देता हूं, लेकिन आपको इसका प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा, तभी ढंग से बनेगा। चलो नेक्स्ट हम देखें तीसरा, इसका जो तीसरा कंडीशन है वो कहां पर, सी पर। तीसरा कंडीशन है कहां पर, सी पर, माने वक्रता केंद्र पर। तो वक्रता केंद्र पर बना के देख लेते हैं। ठीक है, यहां पर क्या होगा देखो, दर्पण बना दे सबसे पहले हम। तो दर्पण बनाने के लिए सबसे पहले ये हमने ये मिरर बना लिया, दर्पण, और यहां से हम फिर मुख्य अक्ष वगैरह बना दे इसका। ये मुख्य अक्ष है। अब वस्तु कहां पर है, सी पर है। वस्तु को सी पर खड़ा कर दें अपन, तो वस्तु को हमने ये सी पर बना दिया। अब हमको पहले से पता रहता है कि प्रतिबिंब वहीं पर बनेगा, तो प्रतिबिंब भी वहीं पर उतना ही बड़ा बना दिया मैं, जानबूझकर बना दिया, क्योंकि वहां तो बनना ही है तो पहले से बना दो। हमको पहले से चार्ट पता होता है कि वस्तु यदि सी पर हो तो वहीं पर प्रतिबिंब बनेगा। अब क्या करो, अब आप उसी हिसाब से इसको एडजस्ट कर लो। अब जो प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समानांतर आएगी वो फोकस से होके जाती है, ये फोकस से होके लेके चले जाओ, और जो प्रकाश की किरणें फोकस से होके जाती है वह मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाती है। कितना आसान काम है, टोटल प्रैक्टिस का मैटर है। इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूं कि मेरे को बनाते हुए देख के आप इजी मत समझना, आपको प्रैक्टिस ढंग से करना पड़ेगा। ये देखो, तो यहाँ पर ये जो फोकस जो मुख्य अक्ष के समानांतर होके जाती है वो फोकस से चली जाती है, जो फोकस से जाती है मुख्य समानांतर, और यहाँ पर काटती है एक दूसरे को। तो ए बी यदि वस्तु है तो यहाँ पर ए डैश बी डैश के यहाँ उसका प्रतिबिंब है। तो इसकी विशेषता देखो क्या क्या है। पहला कहाँ पर बना, सी पर बना। इमेज, इमेज कहाँ पर बना भाई, सी पर बना। दूसरी बात, वस्तु के आकार का बना, वस्तु के आकार का बना। और तीसरा उल्टा बना है, देखो उल्टा बना है। और चौथा उल्टा है इसलिए क्या होगा, वास्तविक होगा। उल्टा है इसलिए वास्तविक होगा ये। तो ये है तीसरा सी पर। ये सब का आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है, प्रैक्टिस ही मैटर है, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे इस पर कोई कमांड नहीं होगा। चलिए अब हम देखें नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा जो चौथा है, चौथा क्या है, जब वस्तु कहां पर हो जाए, सी और एफ के बीच में हो जाए। थोड़ा फिगर कॉम्प्लिकेटेड होते जाता है जैसे जैसे हम आगे जाते हैं, तो थोड़ा ध्यान से समझना। यहां पर मैं बनाता हूं दर्पण को। मेरे वर्किंग स्टेप को आप देखो कि मैं क्या-क्या काम पहले करता हूं, उसके हिसाब से आप उसको प्रैक्टिस करो तो होगा। अब हम ले आते हैं सी और एफ के बीच में। तो वस्तु को जब हम सी और एफ के बीच में ले आते हैं, सपोज हमने वस्तु यहां पर खड़ा कर दिया, यहां पर हमने वस्तु खड़ा कर दिया ये सी और एफ के बीच में। अब यहां से हम प्रकाश की किरण आपतित करते हैं, यह वस्तु है, तो प्रतिबिंब कहां पर बनेगा, चार्ट से आपको याद रहेगा। देखो प्रतिबिंब कहां पर बनेगा, जब वो सी और एफ के बीच में हो तो सी के बाहर बनेगा, सी के बाहर बनेगा और बहुत बड़ा बनेगा। देखो ये चार्ट आपको याद रहे तो बेस्ट है, तभी आप प्रॉपर बना पाओगे फिगर को। चलिए अब हम यहाँ पर एक प्रकाश की किरण आपतित करते हैं। एक प्रकाश की किरण तो मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित करेंगे ही, इसको भी आप कुछ मत करो, दूसरी प्रकाश की किरण को इस प्रकार से वक्रता केंद्र को टारगेट करके आपतित करो ऐसा। तो जो वक्रता केंद्र की ओर जाएगी वो क्या होगा, उसी दिशा में वापस लौट जाएगी इस तरह से। इसको मैं और आगे ले जाता हूं ऐसा ऐसा इस तरह से। और जो मुख्य अक्ष के समानांतर जाती है वो कहां से होकर चली जाएगी, फोकस से होकर चली जाएगी। अब ये सी और एफ के बीच में है ना, ये थोड़ा सा देखो, ये मैं बोला ना ऐसा गड़बड़ होता है, इसको और नीचे से जाना चाहिए। दर्पण को थोड़ा मैं बड़ा कर लूंगा यहाँ पर, ऐसा। बहुत प्रैक्टिस चाहिए आपको फिगर बनाने के लिए।
देखो हुआ क्या है, ध्यान देना। अब यहां पर इस पर हम लंब डालेंगे, ये इमेज बना है। ये हुआ क्या क्या है, कंडीशन को ध्यान से समझो। ये वस्तु है ए बी, यहां से हमने एक प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित किया, ये परावर्तित होके कहां से होके चला गया, फोकस से। एक प्रकाश की किरण को इधर आपतित किया, चूंकि ये वक्रता केंद्र की दिशा में है, सी की दिशा में, तो टकराने के बाद पश्चात उसी दिशा से वापस लौट गया। तो ये दोनों परावर्तित प्रकाश की किरणें आके यहाँ पर एक दूसरे को काटती हैं, तो ए डैश बी डैश यहाँ पर क्या बनता है, ये चौथा वाला थोड़ा डिफिकल्ट, डिफिकल्ट नहीं मतलब स्पेस बना के वर्क करना होता है, ये होगा। अब देखो वस्तु कहाँ है, सी और एफ के बीच में है। देखो वस्तु सी और एफ के बीच में है, तो इमेज के साथ क्या क्या हो रहा है ये ध्यान से समझना। इमेज क्या हो रहा है, पहला कहां पर बन रहा है, देखो ये सी है और इधर अनंत है, तो कहां पर बन रहा है, अनंत और सी के बीच, अनंत और सी के बीच बन रहा है। दूसरा इसका साइज देखो, वस्तु से बड़ा है, वस्तु से बड़ा है। तीसरा महत्वपूर्ण बात देखो, ये आपको उल्टा दिख रहा है, तो है क्या ये उल्टा, पूरी प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा वो। और चौथा पॉइंट में यहाँ क्या दिख रहा है, उल्टा है, इसलिए क्या है वो वास्तविक है, उल्टा होने के कारण वो वास्तविक है। इस प्रकार से तो ऐसा इमेज इसका बनेगा। ये प्रैक्टिस आप अच्छे से कर लेना है। तो ये है सी और एफ के बीच में। पूरे फिगर मैं आपको बना के इसीलिए बता रहा हूं ताकि आपको प्रैक्टिस कैसे करना है ये बता सकूं। ये है फिफ्थ नंबर। अब कहां पर हो वो, अब एफ पर, फोकस पर। तो फोकस पर हो तो कैसे बनेगा, देखो फोकस पर होने से कैसे इमेज बनेगा, ध्यान देना। ये वस्तु को हम फोकस में बना देते हैं यहां पर। ये वस्तु को हमने यहां पर सपोज फोकस पर बना दिया ऐसा। अब यहां से एक प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित किया। अब वस्तु क्या है, फोकस पर खुद खड़ा है, ये खुद फोकस पर खड़ा है, तो फोकस से होकर जाएगा, ये जहां पर वो खड़ा है वहीं से होकर जाएगा। ये हमने इसको फोकस से किया। दूसरी प्रकाश की किरण को हम इस प्रकार से करें कि ये वक्रता केंद्र से जाए, ये वक्रता केंद्र वाली दिशा से जाए, इसको हम पीछे वापस कर दिए तो ऐसा हो गए। देखो तो प्रतिबिंब कैसे बना है, ये है वस्तु ए बी जो कि फोकस पर है, तो फोकस से आने वाली मुख्य अक्ष से आने वाली समांतर किरणें परावर्तन के पश्चात ये फोकस से चली जाती है। दूसरी प्रकाश की किरण को हम इस दिशा से आपतित किए कि वह सेंटर ऑफ कर्वेचर की दिशा में हो, तो उधर ही वापस हो गया। अब देखो दोनों प्रकाश की किरणें क्या होती हैं, इस प्रकार से एक दूसरे, एक मिनट थोड़ा पास आते हुए दिखाना है, थोड़ा मिस्टेक कर दिया मैं फिगर में, एक मिनट थोड़ा सुधार रहा हूं मैं, थोड़ा सा नॉमिनल मिस्टेक कर दिया, क्या कर दिया अभी आपको समझ में आएगा क्या नहीं करना था मुझे। हाँ, एक प्रकाश की किरण हमने आपतित किया है, ये मुख्य अक्ष के समानांतर, मुख्य अक्ष के समानांतर, और ये चली जाती है कहां से, फोकस से। दूसरी जो प्रकाश की किरण है हमको ऐसा आपतित करना है, ये मैं हटा रहा हूं यहां से, आगे चल के उसको अनंत में मिलते हुए दिखना चाहिए, ये सावधानी रखने की बात है यहां पर। तो मैं इसको ऐसा शो करूं कि आगे चल के ये मिलेंगे, ऐसा पास आते हुए दिखना चाहिए। बहुत छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखना पड़ता है, मतलब यहां पर दिखना चाहिए कि ये दोनों प्रकाश की किरणें जब आगे बढ़ेंगी तो अनंत पर मिलेंगी, पास आते हुए दिखना चाहिए परावर्तित किरणों को, ऐसा मैं दूर फैला दिया था। तो ये प्रकाश किरण इधर आपतित होती है, इधर परावर्तित हो जाती है, इधर जाके फोकस से चली जाती है, ऐसा बनेगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये प्रकाश की किरणें आगे चल के कहीं ना कहीं अनंत पर एक दूसरे को काटेंगी, इसीलिए इसका प्रतिबिंब कहां पर बनता है, अनंत पर। तो प्रतिबिंब हमको दिखाना नहीं है। तो पहला पॉइंट क्या होगा इमेज के बारे में, इमेज के बारे में पहला पॉइंट यह होगा कि अनंत पर बनेगा। अनंत पर बनने की संभावना क्यों है, क्योंकि दोनों किरणें एक दूसरे के पास, इससे पहले जो चित्र बनाया था उसमें फैल रही थी, फैलने वाली को आगे बढ़ाना है। छठवां तो इसका सबसे डिफिकल्ट है। और चूंकि आगे काटेंगी तो उसके बाद आगे काटेंगी तो निश्चित रूप से वस्तु से बड़ा बनेगा, क्योंकि आगे जाके जब वो काटेंगे तो बहुत आगे जाके काटेंगे तो वस्तु से बहुत बड़ा बनेगा, छोटा बड़ा नहीं, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा बनेगा। और वो सीधा उल्टा ही बनेगा, देख रहे हो किरण की स्थिति को, और उल्टा होगा इसलिए वो वास्तविक भी होगा। ये इसका पांचवा पोजीशन है। ओके, ये इसका पांचवा पोजीशन है। इसके बाद हम इसका देखते हैं छठवां पोजीशन को, जो इसका सबसे महत्वपूर्ण पोजीशन है। एक मिनट में उल्टा कर दिया क्या नंबरिंग को, देखो मैं छठवां पहले बताया, फिर पांचवा बताया, फिर मुझे चौथा कहना था, इसको उल्टा बता रहा हूं ना।
फोर सी पर, फोर के बाद फिर थर्ड, थर्ड के बाद फिर टू, और उसके बाद फिर वन, वन। अब कहां पर? एफ और पी के बीच, एफ और पी के बीच, यह सबसे इंपॉर्टेंट है और बहुत ध्यान से समझना है इसको। एफ और पी के बीच तो कैसे बनेगा? यहां थोड़ा स्पेशल केयर करना भाई ना। ये हमने अवतल दर्पण बना लिया, इसके सामने हम ये वस्तु बना दिए, ये कहां पर? एफ और पी के बीच। अब यहां से एक प्रकाश की किरण हमने आपतित किया मुख्य अक्ष के समानांतर, मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित किया। और चूंकि अब एफ इधर है, एफ और सी के बीच आ गया है, तो ये परावर्तन के पश्चात ये फोकस से होके जाएगा। ये दूसरी प्रकाश की किरण को हम इस प्रकार से लें, ये वक्रता केंद्र वाला है। अब यहां पर आप देखो दोनों फैल रहे हैं। ये बात मैं बोल रहा था इससे पहले कि वस्तु यहां पर, ये हमारा वस्तु है ए बी, तो यहां से जो प्रकाश की किरणें आपतित होती हैं, ध्यान से समझना, ये फोकस से आपतित होती है, वो परावर्तन के पश्चात, मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती है, वो परावर्तन के पश्चात फोकस से चली जाती है। ये जो इस दिशा में आपतित होती है वक्रता केंद्र वाली दिशा में, तो ये परावर्तन के पश्चात वक्रता केंद्र से होकर चली जाती है। अब देखो दोनों किरणें फैलते जा रही हैं, तो जब दोनों प्रकाश की किरणें आगे फैलते जा रही हैं तो आगे तो काटेंगे नहीं, इसलिए हम इन दोनों प्रकाश की किरणों को दूसरी ओर आगे बढ़ाएंगे। जब दूसरी ओर इसको आगे बढ़ाएंगे, इसको मैं आगे बढ़ा रहा हूं, देखो ये मतलब पीछे बढ़ा रहा हूं और इसको मैं पीछे बढ़ा रहा हूं, ये तो दोनों को पीछे बढ़ाने पर दोनों एक दूसरे को यहां पर काट रहे हैं। दोनों को पीछे बढ़ाने पर, दोनों एक दूसरे को पीछे बढ़ाने पर यहां पर काट रहे हैं। तो जहां पर ये काटते हुए प्रतीत होते हैं, जहां पर ये काटते हुए प्रतीत होते हैं, उस बिंदु पर क्या बनता है, इसका इमेज बनता है। ये ये इसका इमेज बनेगा, ठीक है। और ये इमेज देखो कैसे बन रहा है, ये इसका इमेज है जो दर्पण के दूसरी ओर बनेगा, ठीक है, दर्पण के दूसरी ओर बनेगा। और सीधा बनेगा। सीधा सीधा यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि क्या बनेगा, ये सीधा बनेगा। तो यहाँ पर मैं प्रतिबिंब की विशेषता लिख देता हूं। पहला दर्पण के पीछे बनेगा, ये लास्ट है और इसके बाद फिर अपन पढ़ेंगे एक उत्तल का और कंप्लीट हो जाएगा। दर्पण के पीछे बनेगा। दूसरा महत्वपूर्ण बात, ये दर्पण के पीछे बना और सीधा बन रहा है, देखो ये सीधा बनेगा। पहले तो साइज बता दें, तो ये बड़ा बनेगा और तीसरा सीधा बनेगा, और सीधा है इसलिए क्या बनेगा, वो आभासी बनेगा, सीधा इसलिए आभासी बनेगा। तो छठवां पोजीशन ये महत्वपूर्ण है और इसमें आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना पड़ेगा, नहीं तो ये फिगर नहीं बनने वाला है। तो ये हो गए छह पोजीशन, जिसको मैं छह से स्टार्ट किया और वन तक किया। सीक्वेंस को आप देख लेना, ठीक है। ये चार्ट के अकॉर्डिंग क्या है, ये जो चार्ट में मैं आपको दिखाया, इस चार्ट में आपको इस तरह से इसको करना है। छह से लेके मैं वन तक कराया, ठीक है, क्योंकि ये सबसे आसान है, इसको सबसे पहले कराया और वन सबसे डिफिकल्ट है, लास्ट में कराया। अब देखो एक हमारा और है, वो है उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना। उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना। अब उत्तल दर्पण कैसे प्रतिबिंब बनाता है, इसको हमको देखना है, ठीक है। उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब का केवल एक कंडीशन है या दो कह सकते हैं, वैसे उसको एक ही मानते हैं, दर्पण के सामने। इसमें ज्यादा कंडीशन नहीं होता, सिर्फ दर्पण के सामने। तो ये देखो उत्तल दर्पण हम बना लेते हैं सबसे पहले, और उत्तल दर्पण के सामने देखो क्या होगा, ये हमने मुख्य अक्ष बना लिया। एक ही कंडीशन है, चाहे वस्तु को कहीं रखो, उसको बोलेंगे दर्पण के सामने। वैसे दो कंडीशन दिया रहता है, लेकिन वो अनंत वाले का मतलब वही होता है, दर्पण के सामने। वस्तु हम दर्पण के सामने बना देते हैं, ये हमने वस्तु के सामने दर्पण बना दिया। ये बहुत आसान है, कुछ भी नहीं इसमें। अब एक प्रकाश की किरण हम मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित किए, ये अब तो सब समझ गए हो आप। अब फोकस इधर है तो फोकस से होकर जाता हुआ प्रतीत होगा, वो ऐसा लगेगा कि वह फोकस से जा रहा है, तो ये इसको हमने डॉटेड लाइन कर दिया, ये फोकस से जाता हुआ प्रतीत होगा। और दूसरी प्रकाश की किरण को हम कहाँ ले लेंगे, इसके वक्रता केंद्र के लिए। इधर वक्रता केंद्र है तो ये वक्रता केंद्र के लिए ले लेंगे ये। तो वक्रता केंद्र से जाने वाली प्रकाश की किरणें सेम डायरेक्शन में वापस लौट जाएंगी। तो यहाँ पर आप देख रहे हो, इसको भी हम आगे दर्पण की दूसरी ओर डॉटेड शो कर देते हैं इस तरह से। तो कैसे प्रतिबिंब बना है इसका, जो इस दिशा में आपतित होती है वक्रता केंद्र की ओर, वो सीधा उसी दिशा में परावर्तित होकर चली जाती है। जो मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती है वो इधर चली जाती है, और यहाँ पर दोनों एक दूसरे को काटते हैं तो ये इसका प्रतिबिंब बनता है। ए बी यहाँ पर वस्तु है तो ए डैश बी डैश इसका प्रतिबिंब है। तो हमेशा इसमें क्या बनेगा, ऑलवेज ऑलवेज इमेज का जो कंडीशन होगा वो कैसे होगा देखो, तो पहला दर्पण के पीछे बनेगा, हमेशा ये दर्पण के पीछे बनेगा, देखो दर्पण के पीछे बना हुआ है। दूसरा, यह हमेशा वस्तु से छोटा होगा, वस्तु से छोटा ही बनता है ऑलवेज, ठीक है। तीसरा, आप देख रहे हो कि सीधा है ये, और सीधा होने के कारण क्या होगा, ये आभासी होगा, सीधा होने के कारण ये आभासी होता है। तो ये इसका प्रतिबिंब है, इसकी आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे और प्रॉपर्टी आपको चित्र से याद रहना चाहिए। देखो बार बार एक बात मैं आपको बोल रहा हूं कि जब तक आप इसकी प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक ये आपसे नहीं बनने वाला है। प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। अब हम इस चैप्टर का एक लास्ट टॉपिक पढ़ते हैं और ये कुछ फार्मूले हैं जो आपको लर्न करना है। एफ तथा आर में संबंध, ये मैं पहले आपको बता चुका कि कौन सा वैल्यू क्या है। तो एफ और आर में संबंध, एफ क्या है यहाँ पर, फोकस दूरी है और आर वक्रता त्रिज्या है। तो फोकस दूरी हमेशा वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, ठीक है। फोकस दूरी हमेशा वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। दूसरा है दर्पण समीकरण, one upon F equal to one upon U plus one upon V, ये सूत्र याद करना है। और ये है रैखिक आवर्धन का फार्मूला। रैखिक आवर्धन मतलब होता है प्रतिबिंब की लंबाई बटे वस्तु की लंबाई। तो प्रतिबिंब की लंबाई और वस्तु की लंबाई के अनुपात को हम रैखिक आवर्धन कहते हैं और यह माइनस वी अपान यू के भी बराबर होता है। ये तीनों फार्मूले पर मैं आपको न्यूमेरिकल अलग से क्लास में कराऊंगा। इस पर बेस्ड जो न्यूमेरिकल है वो मैं आपको अलग से क्लास में एक सेपरेट क्लास न्यूमेरिकल्स के लूंगा। तो ये हमारा लास्ट टॉपिक है। और यहाँ पर एक चीज ध्यान में रखना कि दूरियों के बारे में, यहाँ पर u क्या है, वस्तु की दूरी है, u को हम वस्तु की दूरी कहते हैं, v को हम यहाँ पर प्रतिबिंब की दूरी कहते हैं, इसको हम प्रतिबिंब की दूरी कहते हैं, और f क्या है, फोकस दूरी है। बाकी न्यूमेरिकल पढ़ाते समय आपको कंप्लीट एक्सप्लेन करूंगा। तो यहाँ पर हमारा परावर्तन का टॉपिक कंप्लीट होता है। नेक्स्ट टॉपिक हम अपवर्तन पर पढ़ेंगे, परावर्तन यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। Okay okay, thank you, thank you so much.